Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लाता है। अब जहां हम ये 100% कह रहे हैं तो इसका मतलब लिटरली 100% है। यहाँ से आपको 1% भी ऐसा नहीं है कि आपको कोई पेमेंट करना पड़ेगा। यहाँ पर आप आकर किसी भी क्लास में हो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो, कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं, इवन कितनी बार देखना चाहते हैं, हमेशा ये आपके लिए फ्री रहेगा। इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसी सोच के साथ यहाँ पर आइए। जैसे होता है ना कि हम घर में किताबें रखी हैं और खोलना शुरू करते हैं कि हाँ मुझे ये पढ़ना, ये नहीं मिला तो चलो ये रेफरेंस ले लें, इससे पढ़ लेते हैं, पढ़ लें। यही चीज़ आप यहाँ आकर कर सकते हैं। आप यहाँ पर वीडियो देखिए, अरे इसके बाद तो ये टॉपिक आता है तो वो तुरंत ही आपको उसमें अरेंज मिलेगा। ये सारी चीज़ें आपको जैसे हमें बुक में अरेंज मिलती है ना, वैसे यहाँ पर ये सारी चीज़ें अरेंज मिलेंगी। ये अरेंज जो आपको मिलता है ये हमारी वेबसाइट और हमारे ऐप पर आपको टोटली अरेंज हर एक टॉपिक सीक्वेंस में मिलेगा, जैसे कि बुक में होता है। ये सारे वीडियो जो हम बात कर रहे हैं ये आपको यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे आपको 100% फ्री मिल रहे हैं। इसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना है, ठीक है। और बस आपको अपनी समस्या लानी है पढ़ाई से संबंधित और समाधान ले जाना है। तो चलिए आते हैं आज के वीडियो पर। आज का जो हमारा टॉपिक है हमारे वीडियो का वो है, आप देख ही रहे हैं, CBSE sample question paper solution 23-24। तो सीबीएसई ने सेशन 22, 24, सॉरी 23 और 24 के लिए जो है वो आपका सैम्पल पेपर इशू कर दिया है कि कैसे आपका पेपर आना है, किस पैटर्न में आना है। ये चीज़ आपके लिए इशू कर दी है क्लास 10th और 12th दोनों के लिए। तो आज जो हम लेकर आए हैं पेपर वो class 10th Hindi course A यानी आ के लिए है। ए या आ एक ही चीज़ है, बस आपको जो मेन ध्यान रखना होता है वो है आपका कोड का। तो ध्यान रखिए क्लास 10th में हमारे दो कोर्स चलते हैं, Course A और बी। इन दोनों के ही कोड अलग-अलग होते हैं। तो Course A अगर है तो आपका कोड रहेगा 002। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, हमेशा याद रखनी है। कब तक? जब तक आप 10th का पेपर दे नहीं लेते हैं तब तक हिंदी के पेपर का कोड 002 होता है। ये आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि क्या होता है दोनों ही पेपर यानी कि Course A और बी दोनों ही पेपर एक ही दिन पढ़ते हैं। हो सकता है आपके हॉल जो एग्जामिनेशन हॉल हो उसमें दोनों ही ए और बी के दोनों ही स्टूडेंट बैठाए जाएं, तो उस कंडीशन में आपके पास कोई गलत पेपर ना आ जाए, ये आपको ध्यान रखना है। तो उसके लिए जब भी आपको क्वेश्चन पेपर मिले, आपको जहां अपना क्लास चेक करना है वहीं ये भी चेक करना है कि आपका सब्जेक्ट कोड इसमें है कि नहीं, ठीक है। तो ये तो आपको हो गया मेन एक बेसिक बात जो मैं आपको बता रही थी। अब सीबीएसई ने जो ये सैम्पल पेपर इशू किया है इसमें कई चीज़ें हमको क्लियर करी हैं जिन्हें निर्देश के रूप में इन्होंने दिया है। तो सबसे पहले हम उन निर्देशों को पढ़ते हैं।
तो जब आपके पास एक चूंकि सैंपल पेपर है इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, प्रतिदर्श प्रश्न पत्र। कक्षा दसवीं है, हिंदी का आ, आ मतलब ए रहेगा। आपको इस क्वेश्चन पेपर के लिए तीन घंटे का समय मिल रहा है। हम्म, याद रखिए तीन घंटे का समय है। तीन घंटे के अंदर आपको पेपर को अच्छे से पढ़ना करना सब कुछ है। और इसके लिए पूर्णांक मिलेगा आपको 80 मार्क्स का, यानी कि 80 मार्क्स का आपको क्वेश्चन पेपर आएगा। 20 मार्क्स आपको इंटरनल मिलते हैं, ये बात आपको क्लियर है, पहले से आपको बताया जा चुका है। इंटरनल बेसिस पे आपको 20 मार्क्स मिलते हैं जो आपके स्कूल की तरफ से आपका पूरे ईयर का जो असेसमेंट होता है आपके टीचर्स के द्वारा जो किया जाता है उसके बेसिस पे मिलता है। आपका वर्क कैसे रहा, आपने असाइनमेंट कैसे किया, इन सभी के बेसिस पे मिलता है और 80 मार्क्स आपको इस पर मिलते हैं। इस प्रश्न पत्र के दो खंड हैं, दो खंडों में विभक्त है, एक है खंड का, एक है खंड खा। ठीक है, खंड का में वस्तुपरक बहुविकल्पीय प्रश्न और खंड खा में वस्तुनिष्ठ वर्णनात्मक प्रश्न पूछे गए। तो ध्यान रखिए खंड का जो है वो क्या रहेगा आपका, वो टोटल ऑप्शनल रहेगा, यानी कि उसमें टोटल एमसीक्यूज आएंगे जिसमें आपके पास में अपठित गद्यांश, अपठित काव्यांश, आपका पूरा व्याकरण, दो एक बुक आपकी जो है क्षितिज, उसका काव्य खंड और गद्य खंड से संबंधित प्रश्न रहेंगे खंड का में, जिसमें आपके जितने भी क्या कहते हैं मेरे ख्याल से 45 प्रश्न पूछे जाएंगे खंड का में, जिसमें से आपको सिर्फ करने कितने हैं, सिर्फ आपको उसमें से करने होंगे ये 40 प्रश्न। ठीक है, तो खंड का आपका हो गया 40 मार्क्स का और खंड खा हो गया आपका 40 मार्क्स का। तो ये आपको समझ में आ गया। खंड का में आपके एमसीक्यूज आएंगे टोटल। फिर खंड खा आते हैं जहां पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, जहां पर आपकी दोनों ही पुस्तक यानी क्षितिज और कृतिका से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जहां आपको वर्णनात्मक लिखना है, क्वेश्चन दिया रहेगा, डिटेल में उसका आंसर देना है। फिर उसके बाद में उसके बाद आपका लेखन कार्य 20 मार्क्स का आपका क्या रहेगा, दोनों बुक्स के क्वेश्चंस रहेंगे और 20 मार्क्स का आपका लेखन कार्य रहेगा। लेखन कार्य में आपका अनुच्छेद लेखन, पत्र लेखन, ईमेल लेखन, स्ववत्र लेखन, संदेश लेखन और विज्ञापन लेखन, ये सारी चीजें आएंगी। ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल रहेंगे, उसी के अकॉर्डिंग आप काम करोगे। हम्म, तो क्लियर हो गया खंड का और खंड खा। टोटल आपका ये सब्जेक्टिव रहने वाला है खंड खा, और खंड का आपका टोटल ऑब्जेक्टिव रहने वाला है। अब आते हैं दूसरे निर्देश में। इस प्रश्न पत्र के दोनों खंडों में प्रश्नों की संख्या 17 है और सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, यानी खंड दो खंड हैं, खंड का और खंड खा। तो टोटल क्वेश्चंस कितने पूछे गए हैं, 17। अब जिसमें 10 क्वेश्चन आपके खंड का में हैं और 7 क्वेश्चन आपके खंड खा में हैं। 10 क्वेश्चन यानी कि 10 क्वेश्चन जो रहेंगे वो ऑप्शनल रहेंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव रहेंगे, और 7 जो रहेंगे वो आपके सब्जेक्टिव रहने वाले हैं। ठीक है, तो ये टोटल 17 हो गए दोनों खंडों को मिलाकर।
तीसरा, यथासंभव सभी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार करिए। ये जो एक ऑप्शन है ये आप लोग को बहुत दिया जाता है, इसे आपको अपने ईयर स्टार्टिंग से ही फॉलो करना है। क्या है, जब भी आपसे कोई भी आपके इंटरनल एग्जाम हो, टेस्ट हो, कुछ भी हो आपका, कुछ भी कोई भी टेस्ट लिए जा रहे हो, हमेशा इस चीज़ को अपनी हैबिट में डाल लीजिए। जिस सीक्वेंस में आपसे क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में पूछे जा रहे हैं वही सीक्वेंस आपकी आंसर शीट में होना चाहिए। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन तो वन, फिर टू, थ्री, फोर, इसी सीक्वेंस में आप काम करोगे। ये नहीं करना कि सत्रह क्वेश्चन पूछे गए हैं तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अनुच्छेद लिख लेते हैं, फिर हम पत्र लिख लेंगे, फिर हम विज्ञापन लेखन कर लेंगे, फिर हम स्वपत्र लेखन। नहीं, सबसे पहला प्रश्न आपका अगर अपठित गद्यांश का है तो आप वहीं से शुरू करोगे, फिर काव्यांश करोगे, फिर व्याकरण करोगे, यानी कि question number one, question number two, question number three, question number four, इसी सीक्वेंस में आप चलोगे। ये एक ऐसा पॉइंट है जिसे आपको हंड्रेड परसेंट फॉलो करना है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं करिएगा, क्योंकि अगर आपने अपना सीक्वेंस लूज किया तो क्या होता है कि एग्जामिनर जो है इस चीज़ को अच्छा नहीं मानता, तो वो सोचता है कि बच्चे को जो इंस्ट्रक्शंस दिए जा रहे हैं वो फॉलो नहीं कर रहा है, तो आपकी कॉपी पढ़ने से पहले ही वो आपके लिए एक माइंडसेट बना लेगा। तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि उसका माइंडसेट जो भी बने वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए आपके लिए, तभी वो अच्छे मन से आपकी कॉपी चेक करेगा, क्योंकि जहां उसको दिक्कत होगी आपको परेशानी होगी। तो सबसे पहला जो है, जो निर्देश दिए गए हैं उन्हें आपको हंड्रेड परसेंट फॉलो करनी है, ये ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट आते हैं खंड का में कुल दस प्रश्न पूछे गए हैं जिनके उप प्रश्नों की संख्या चौवालीस है। तो कितना है, खंड का में दस प्रश्न, मैंने आपको बोला था ना दस, सत्रह में से दस प्रश्न आपके खंड का में हैं, जिसमें अंदर जो है इन दस प्रश्नों में टोटल चौवालीस उप प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें से आपको सिर्फ चालीस के उत्तर देना अनिवार्य है। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए चालीस उप प्रश्नों के उत्तर देने। अब ये नहीं कि आप कोई भी चालीस कर दो, ये नहीं करना है, अंदर आपको निर्देश दिए गए हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग आप काम करोगे, जहां ऑप्शंस मौजूद हैं उन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको काम करना। तो देखिए खाली आपके पास चार प्रश्न का ही ऑप्शन है और ये चार प्रश्न के प्रश्न के ऑप्शन आपको व्याकरण सेक्शन में मिलेंगे और कहीं पे भी नहीं मिलेंगे। सारा पूरा प्रश्न करना है, पूरे दस के दस करने, सिर्फ व्याकरण वाले प्रश्न में आपको पाँच में से चार, पाँच में से चार, इस तरीके से चारों ही व्याकरण के टॉपिक में ऑप्शन मिलने वाले हैं। हुँ? फिर आते हैं खंड खा। खंड का खा में कुल सात प्रश्न हैं। सभी प्रश्नों के साथ उनके विकल्प भी दिए गए हैं। निर्देशानुसार विकल्प का ध्यान रखते हुए सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो दस तो आपके कहाँ पूछ लिए गए, खंड का में पूछ लिए गए। खंड खा में आपके सात प्रश्न, टोटल सत्रह हो गए। ये सा, सात जो प्रश्न हैं इनके साथ अंदर ऑप्शंस दिए गए हैं, हर प्रश्न के साथ ऑप्शन मौजूद है।
चाहे आपके बुक कृतिका के काव्य खंड से हो, गद्य खंड से हो या आपका लेखन कार्य हो, हर जगह आपके पास ऑप्शन मौजूद है, ठीक है, कहीं ऐसा नहीं कि ऑप्शन नहीं है, और उन्हीं को आपको ध्यान में रखना है और उसके हिसाब से आपको उत्तर करना है। तो समझ में आ गया निर्देश आपके पास क्या है, क्वेश्चन पेपर कैसे आ रहा है, खंड का खंड खा में आ रहा है। टोटल सत्रह प्रश्न हैं, जिसमें सत्रह में दस प्रश्न आपके खंड का में पूछे जा रहे हैं और सात प्रश्न खंड खा में पूछे जा रहे हैं। सारे ही उत्तर आपको सीक्वेंस में करने हैं। अब ये जो सैंपल पेपर आया है इसमें आपको निर्देश दिए जा रहे हैं कि आप किस तरीके से काम करोगे, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न खंड का का हमारे पास जो बहुविकल्पीय खंड है हमारा, उसमें पहला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय वस्तुपरक प्रश्नों के उत्तर सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर दीजिए। अब हमारे पास एक अपठित गद्यांश है जो हमने अभी तक नहीं पढ़ा है, ठीक है, वो हमारे पास में है और इस प्रश्न को, इस गद्यांश को हमें पढ़ना है और इस पर आधारित हमारे पास पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं, जो एक नंबर का एक प्रश्न रहेगा। तो सबसे पहले गद्यांश को पढ़ना। अब गद्यांश जब आपके पास क्वेश्चन पेपर आता है ना, जो आपका रिटन टाइम शुरू होता है उससे पंद्रह मिनट पहले आपका रीडिंग टाइम शुरू हो जाता है। तो पंद्रह मिनट जो आपको रीडिंग टाइम मिल रहा है उसमें अपठित गद्यांश और अपठित काव्यांश जो आपने अभी तक नहीं पढ़े हैं उनको पढ़ के उनके आंसर्स निकाल लेना है, क्योंकि जब आपका राइटिंग टाइम शुरू होगा ना तो उस समय आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। वो सबसे बेस्ट टाइम है जिस समय आपने जो चीज़ें, अब अंदर और भी गद्यांश काव्यांश हैं मगर वो पठित है, तो पठित को दोबारा पढ़ के देना थोड़ा आसान रहता है, लेकिन अपठित जो है उन पंद्रह मिनट में आपके अंदर हो जाना चाहिए, जो गद्यांश और काव्यांश दोनों ही, ठीक है ना। तो सबसे पहले अब हम गद्यांश को पढ़ेंगे ध्यान से। अब इसको करने का कोई नहीं है कि आप लोग बहुत ज़्यादा ये आता है कि फटाफट करने, फटाफट नहीं है, तरीका यही है कि आपको पूरी एकाग्रता के साथ इस गद्यांश को पढ़ना है। हुँ? हमारे देश में हिंदी फिल्मों के गीत अपने आरंभ से ही आम दर्शक आम दर्शक के सुख दुख के साथ ही रहे हैं। वर्तमान समय में हिंदी फिल्मों के गीतों ने ये आम जन के हृदय में लोकगीतों सी आत्मीय जगह बना ली है। जिस तरह से एक जमाने में लोकगीत जनमानस के सुख दुख, आकांक्षा, उल्लास और उम्मीद को स्वर देते थे, आज फिल्मी गीत उसी भूमिका को निभा रहे हैं। इतना ही नहीं, देश की विविधता को एकता के सूत्र में बांधने में हिंदी फिल्मों का योगदान भी सभी स्वीकार करते हैं। तो ये जो गद्यांश हमारे सामने क्या है, हमारे प्रेजेंट समय में हमारे हिंदी फिल्म के जो गीत हैं वो किस पोजीशन में हैं, कैसे हैं, क्या है, इस बारे में दिया गया है। तो ये जो हमारे सामने आया इसमें क्या दिया है, पहले क्या समय होता था जब हिंदी इतने फिल्में सिनेमा इतना लोकप्रिय नहीं था, तो लोकगीत और गायक जो हैं वो घूम घूम कर हर जगह गाया करते थे और लोग उनको सुना करते थे। सुनने की वजह से उनमें थोड़ा आत्मीयता आती थी, लोग आपस में अपने एक इंजॉयमेंट का एक तरीका था। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या हुआ, सिनेमा आया। जब सिनेमा आया तो लोगों ने जो चीज़ लोकगीत में पाई वही चीज़ इन्होंने सिनेमा में पाई। सिनेमा के गीत भी क्या होते हैं भाई, लोकगीतों से ही पहले प्रभावित थे। आज तो तरह तरह के होने लगे, वेस्टर्न वगैरह भी बहुत सारा आ रहा है, लेकिन पहले हमारा क्या लोकगीत से ही प्रभावित जो ये गीत रहते थे। अब जैसे हमारा हम बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं तो अच्छा गीत सुनते हैं, हम पार्टी के मूड में होते हैं पॉप सुनते हैं। हम अगर थोड़ा सा उदास होते हैं तो थोड़ा स्लो म्यूज़िक सुनना पसंद करते हैं। हमें रिलैक्स करना है, सोना है तो हम बिल्कुल साउंड एक बहुत है ना बहुत पीसफुल म्यूज़िक सुनना पसंद करते हैं। तो हम हर ओकेज़न पर अपना अलग अलग म्यूज़िक हमने डिसाइड कर रखा है। तो जो ये सारी चीज़ें हमें फिल्मों में ही नहीं मिलती, पहले लोकगीतों में मिला करती थी, जो अब हमें फिल्मों में मिलने लगी हैं। हिंदी भाषा की शब्द संपदा को समृद्ध करने का जो काम राजभाषा विभाग तत्सम शब्दों की सहायता से कर रहा है, वही कार्य फिल्मी गीत और डायलॉग लिखने वाली विविध क्षेत्र भाषाओं के मेल से करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। कहने का मतलब है हिंदी भाषा का जो विभाग है वो हिंदी भाषा को बढ़ाने के लिए बहुत सारे तत्सम शब्दों को, यानी कि तद्भव को तत्सम में तद्भव तब्दील करके, यानी कि तत्सम या हुए तद्भव शब्द हुए जो आपके संस्कृत के शब्द हैं जिन्हें हम हिंदी में तब्दील करके शब्दकोश को बढ़ा रहे हैं। तो वहीं ये काम जो है फिल्म जगत के लोग भी कर रहे हैं। गीतों में नए नए शब्दों को लेकर आ रहे हैं, तो वहीं डायलॉग्स में भी इस तरह के शब्दों का निर्माण किया जा रहा है। यह गाने जन जन के गीत इसी कारण बन सके हैं क्योंकि इनमें राजनीति के उतार चढ़ाव के अनुगूंजों के साथ साथ देहाती कस्बाई और नए बने शहरों का देशज जीवन दर्शन भी आत्मसात किया जा सकता है। तो अगर आप ये गीत देखेंगे, जो हम फिल्मी जगत के गीत की बात कर रहे हैं, इनमें राजनीति से संबंध हो, प्राकृतिक संबंध हो, हमारी क्षेत्रीय जो चीज़ें हैं उनमें हो, देहाती दे, मतलब आप गांव का टच भी देखेंगे, कुछ शहरी टच भी टच भी देखेंगे, तो हर तरह की चीज़ें हमको यहाँ पर दिखाई पड़ती हैं, इसलिए ये लोगों के ज़्यादा करीब आ पाता है। भारत की जिस गंगा जमुनी संस्कृति का महिमा मंडन बहुधा होता है, वही गूंज इन गीतों में हो रही है। हम भारत का करते ना, अब भारत हमारा विश्व प्रसिद्ध है, यहाँ पर जो सभी लोग धर्म जाति संप्रदाय के लोग मिलजुल कर रहते हैं, इसको सेलिब्रेट करते हैं, तो इसी को बोलते हैं गंगा जमुनी संस्कृति। अब ये जो गंगा जमुनी संस्कृति है ये हमारे संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है। तो ये गाने जो हैं उस गंगा जमुनी सभ्यता सभ्यता को और ज़्यादा लोगों के सामने लेके आता है कि हमारी संस्कृति कैसी है, क्या है, ये सारी चीज़ें हम इन गीतों के माध्यम से देख पाते हैं।
आज़ादी की लड़ाई के दौरान लिखे प्रदीप के गीत हों या स्वाधीनता प्राप्ति के साथ ही होने वाले देश के विभाजन की विभीषिका। हम सभी को पता है कि जब देश स्वतंत्र हुआ या जब हम स्वतंत्रता संग्राम लड़ रहे थे तो लोगों को प्रेरित करने के लिए बहुत सारे गीत लिखे गए। फिर स्वतंत्रता को आज़ादी की लड़ाई को सेलिब्रेट करने के लिए गीत लिखे गए। जब आज़ाद हुआ हमारा देश तो देश का बंटवारा हुआ। उस बंटवारा में कितनी ज़्यादा मारकाट हुई ये हम सभी जानते हैं। उस चीज़ को भी दर्शाने के लिए बहुत सारे गीत लिखे गए। सभी को इन गीतों में बहुत संवेदनशील रूप से अभिव्यक्त किया गया। तो जहाँ जिस तरह का था, मतलब आज़ादी की लड़ाई के लिए बहुत सारे शहीद हुए लोग, तो देखिए कितने सारे गीत हैं, है ना। जैसे एक फेमस गाते कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, जब भी आप इस गाने को सुनते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो जहाँ उस गाने में हमने पूरी संवेदनशीलता के साथ हर एक चीज़ को व्यक्त किया, वहीं बंटवारे को लेकर भी बहुत सी ऐसी गीत लिखे गए जो लोगों के अंदर संवेदनशीलता को पैदा करते हैं और पूरी तरीके से ये गीत ऐसे लिखे गए कि सही मायने में इन गीतों को प्रकट किया गया। हिंदी फिल्मी गीतों के इस संसार में हिंदी उर्दू उर्दू का झगड़ा भी कभी पनप नहीं सका। होता ना, हिंदी एक अलग भाषा है, उर्दू अलग भाषा है। तो आप देखेंगे हिंदी के बहुत से शब्दों में उर्दू भी आएगी, फारसी भी आएगी, बहुत सारे शब्द आते हैं ना। तो ये जो है अलगाव आप इसमें नहीं देखेंगे। प्रदीप नीरज जैसे शानदार हिंदी कवियों, इंद्रवर तथा शैलेंद्र जैसे श्रेष्ठ गीतकारों और साही कैफी और मजहू मजरूह जैसे मशहूर शायरों को हिंदी सिनेमा में हमेशा एक ही बिरादरी का माना जाता रहा है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है, अलग-अलग धर्म के हमारे गायक, शायर और रहे, संगीतकार रहे, लेकिन ये हमेशा एक बिरादरी में माने जाते हैं। किस बिरादरी में? संगीतकार बिरादरी में के माने जाते हैं। इनको कभी नहीं बोला कि भाई ये हिंदू है, ये मुसलमान हैं तो क्या है, नहीं, ये सभी क्या आते हैं, एक ही बिरादरी के अंतर्गत आते हैं। ये सिनेमा की इस दुनिया की ही खासियत है कि एक तरफ गीतकार साहिर ने कहा, अब यहाँ पर अलग-अलग गीतकारों के कुछ अलग-अलग बोल हमारे सामने प्रस्तुत है। क्या किसने, कौन बोल रहा है ये, इसको बोल रहा है साहिर साहब बोल रहे हैं। कहाँ है, कहाँ है मुसाफिर खुदी के, जिन्हें नाज है हिंद पर वो कहाँ है, ये लिखा उन्होंने साहिर साहब ने। तो दूसरी तरफ उन्होंने ही संसार से भागते फिरते हो, अब साहिर साहब ने दूसरा एक गीत लिखा, क्या, संसार से भागे फिरते हो भगवान को तुम क्या पाओगे, ये भोग भी एक तपस्या है, तुम प्यार के मारे क्या जानोगे, अपमान रचयिता का होगा रचना को अगर ठुकराओगे, जैसी पंक्तियां भी रची। तो जहां पर देखिए क्या है, एक तरफ कहाँ हम ढूंढ रहे हैं ईश्वर को, तो दूसरी तरफ है बंदे को यानी कि भक्त को बोल रहे हैं कि तुम अगर नहीं पाओगे तो कैसे कहाँ तक भागते फिरोगे।
यहाँ पर परवर्तियों में गुलजार जैसे ऐसे गीतकार हैं जिन्होंने उर्दू, हिंदी, पंजाबी, राजस्थानी के साथ साथ पुरबिया बोली के में मन को मोह लेने वाले गीतों की रचना करी। तो गुलजार साहब ने कई जो है भाषाओं में, कई बोलियों में आप गीतों की रचना करी है। बंदनी के मोरा गोरा अंग लैले मोहे शाम रंग दई दे, कजरारे कजरारे तेरे कारे कारे नहना, यारा सिली सिली रात का ढलना और चप्पा चप्पा चरखा चले जैसे गीतों को रचकर उन्होंने भारत की साझा संस्कृति को मूर्तिमान किया। तो देखिए यहाँ पर कई अलग अलग क्षेत्रीय भाषाओं के गाने उन्होंने प्रस्तुत किए। तो एक ही गीतकार ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ एक ही बोली या एक ही भाषा में प्रस्तुत कर रहा है, यहाँ पर विविधता को एक ही प्लेटफॉर्म मिला है। वस्तुतः भारत में बनने वाली फिल्मों में आने वाले गीत उसे विश्व सिनेमा से एक अलग पहचान देते हैं। ये गीत सही मायने में भारतीय संस्कृति की खूबसूरती को अभिव्यक्त करते हैं। आप अगर किसी भी, आप जैसे आप हॉलीवुड को देख लो तो वहाँ पे आपको एक तो गीत फिल्मों में बहुत कम मिलते हैं और दूसरे जो मिलते भी हैं वो एक ही भाषा में रहेंगे, है ना। लेकिन यहाँ क्या है, आप एक ही भाषा में तो देखेंगे लेकिन ये अलग अलग बोलियों में रहते हैं। कहीं राजस्थानी लुक आता है, ठीक है, तो कहीं क्या आपको गुजराती लुक भी मिलेगा, कहीं मराठी मिलेगा, कहीं पंजाबी मिलेगा। तो ये आप देखेंगे कि पूरी विविधता को एक करते हैं। तो इसीलिए ये हमारा भारतीय सिनेमा विश्व सिनेमा में एक अलग ही जगह रखता है। तो ये तो हो गया गद्यांश आपने पढ़ लिया। अब इस पर आधारित प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है, हिंदी गीतों और लोक गीतों में क्या समानता है? अब आपको बताना है हिंदी गीत और लोकगीत, या यहाँ पर हिंदी फिल्मी गीतों की बात हो रही है, जो फिल्म में गीत गाए जाते हैं वो, और जो लोकगीत यानी जैसे आप मान लीजिए आप आसाम गए तो वहाँ का एक लोकगीत होगा, आप राजस्थान का लोकगीत होगा, तो वहाँ के लोकगीत और सिनेमा का जो गीत रहता है उनमें क्या समानता होती है, एक जैसी क्या चीज़ बताइए। ऑप्शन आपके सामने चार रखे गए हैं इनको। अच्छा, जब आपके सामने इस तरीके से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं तो हमेशा मैं बोलती हूँ कि आपको सारे ऑप्शंस पढ़ने हैं, ये नहीं कि आपको जो आंसर पता है आप वो खोज लो और लगा लो। कभी-कभी ऑप्शंस भी आपको अलग-अलग एक जैसे ही दिखाई देंगे, तो इस कंडीशन में आपको जो सही ऑप्शन चुनना है उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, चारों ऑप्शंस को पढ़िए। पहला ऑप्शन है, ये लोगों के रीति रिवाजों, उनकी लालसाओं, उनकी सोच और कल्पनाओं को स्वर देते हैं, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन, ये लोगों के जीवन के अनुभवों, आमोद प्रमोद, विचारों को, दर्शन को स्वर देते हैं। तीसरा ऑप्शन, ये लोगों के आनंद, उनके शोक, उनके हर्ष और उनकी आशाओं को स्वर देते हैं।
चौथा ऑप्शन है, ये लोगों के जीवन के यथार्थ और कठोरताओं में जिंदा रहने की चाह को स्वर देते हैं। तो यहाँ पर अगर हम गद्यांश के हिसाब से सही ऑप्शन देखें तो वो ऑप्शन है हमारा गा। ये लोगों के आनंद यानी कि उनकी खुशी, उनके शोक यानी कि उनके दुख और उनकी खुशी, इन सभी को स्वर देते हैं। ये काम हम फिल्मी गीतों में भी देखते हैं और लोकगीतों में भी देखते हैं। तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, दोनों की समानता हो जाएगी। अब यहाँ पर सेकंड प्रश्न, गद्यांश का ही हमारा दूसरा क्वेश्चन है। हिंदी भाषा की शब्द संपदा को समृद्ध करने का काम फिल्मी गीतों ने किस प्रकार किया है। आप क्या है इस क्वेश्चन समझिएगा, हिंदी भाषा के शब्द, हिंदी भाषा के शब्द जो है ना भाई, बहुत सारे शब्द हैं हिंदी भाषा में। संपदा को समृद्ध करने का काम गीतों ने, फिल्मी गीतों ने किस प्रकार किया। फिल्म गीतों में जो जो शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे हिंदी शब्दकोश को बढ़ा रहे हैं, समृद्ध कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। तो ये किस तरीके से बढ़ा रहे हैं आपको ये बताना है। ऑप्शन देखिए चार हैं। पहला है राजभाषा विभाग से प्रेरणा पाकर, विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं के मेल से। तीसरा ऑप्शन है क्षेत्रीय भाषाओं की फिल्मों को प्रोत्साहित करके। चौथा है विदेशी भाषाओं की फिल्मों को हतोत्साहित करके। तो यहाँ पर किस तरीके से वो बढ़ा रहे हैं, वो ऑप्शन है आपका विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं के मेल से। यानी कि बहुत सारे क्षेत्रीय भाषा हैं उनको क्या किया जाता है, हिंदी फिल्मों में शामिल किया जाता है। क्षेत्रीय भाषाओं के जितने भी बोलियों के शब्द हैं उन्हें हम लोग क्या कर लेते हैं, हम उसे गीतों में शामिल कर लेते हैं। जब वो गीतों में शामिल हो जाते हैं तो वो लोगों की ज़बान पर प्रचलित हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों की ज़बान पे आने लगते हैं। तो इस तरीके से हमारी हिंदी भाषा का जो शब्द भंडार है वो धीरे धीरे क्या होता है, संपदा, यानी कि उसमें नए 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 शब्द जुड़ते जाते हैं और वो भंडार बढ़ता जाता है। प्रश्न संख्या तीन है, कथन ए और कारण आर को पढ़कर उपयुक्त विकल्प चुनिए। अब हमारे पास एक कथन दिया है, एक स्टेटमेंट है और एक कारण है यानी कि रीजन दिया है। आपको दोनों को पढ़ना है। नीचे यहाँ पर ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शंस में से एक को चूज करना है कि क्या इसमें से। आप देखिए इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है, कथन को पढ़ना है। कथन क्या है, हिंदी फिल्मों के गाने जन जन के गीत बन गए हैं। ये कथन क्या आपके उसमें है, गद्यांश में है? बिल्कुल है, तो यानी कि ये सही है। अब आते हैं कारण। अब उन्होंने क्या बोला है कि जन जन के गीत बन गए हैं सभी के। क्या है, इन गीतों में राजनीति की अनुगूंजों के साथ देहाती, कस्बाई और नए बने शहरों का जीवन दर्शन भी आत्मसात किया जाता है। अब अगर वो जन जन के गीत बने हैं तो इसका रीज़न क्या है, क्योंकि उन गीतों में राजनीति की अनुगूंज भी है, देहातीपन भी है, कस्बाईपन भी है और शहरी जीवन के दर्शन भी है, इसीलिए सभी लोगों के प्रिय हो गए हैं। तो यानी कि कथन सही है और कारण आर उसकी सही व्याख्या कर रहा है। तो अब आप ऑप्शन देखिए क्या यहाँ पर दिया गया है।
पहला ऑप्शन है कथन ए गलत है किंतु कारण आर सही है। नहीं, कथन भी सही है और कारण आर सही व्याख्या कर रहा है, तो ये हमारा गलत ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा है कथन ए और कारण आर दोनों ही गलत है। नहीं, ये भी गलत है, तो इसको भी हमने कट कर दिया। कथन ए सही है और कारण आर कथन ए की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही है। कथन ए सही है और कारण आर उसकी सही व्याख्या कर रहा है, ये सही है। तब भी लास्ट ऑप्शन पे हम जाएंगे, कथन ए सही है किंतु कारण आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं करता, ये गलत है। हम ये बोले कि नहीं करता, ये गलत है, तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा, ये सही व्याख्या कर रहा है, तो हमने यहाँ पर गा में टिक मार्क कर दिया। तो समझ में आ गया कि जब ये कथन ए और कारण आर जैसे क्वेश्चंस आएंगे, आपको पहले स्टेटमेंट पढ़ना है, फिर आपको देना है जो स्टेटमेंट में लिखा हुआ है क्या उसको एक्सप्लेन कथन कारण आर कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। अब आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन। हिंदी फिल्मी गीतों के इस संसार में हिंदी उर्दू का झगड़ा भी कभी पनप नहीं सका। उपयुक्त कथन के पक्ष में निम्नलिखित तर्कों पर विचार कीजिए। अब जो ये एक स्टेटमेंट दिया गया है इसका मतलब क्या है, ठीक है। कभी भी हिंदी उर्दू को लेकर जो है एक झगड़ा होता है वो कभी भी इन गीतों में हमें देखने को नहीं मिलता। अब इसको हमें यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इन तीनों में ये जो स्टेटमेंट दिया गया है ऊपर उसकी व्याख्या कौन सा स्टेटमेंट एकदम सही कर रहा है। पहला है यहाँ सभी गीतकारों को एक ही बंधुत्व वर्ग का माना जाता है। दूसरा ऑप्शन है ये गीतकार सभी भाषाओं में समान रूप से गीत लिखते हैं। तीसरा, इन गीतकारों में वैमनस्य या प्रतिस्पर्धा का भाव नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन अगर जो हम ये वाला जो वक्तव्य देखेंगे, इसको अगर हम सही से देखेंगे जिसमें एक्सप्लेन किया जा रहा है, जहां पर इसके सही अर्थ को लिखा गया है, वो है हमारा नंबर वन। यहाँ सभी गीतकारों को एक ही बंधुत्व वर्ग का जाना जाता है कि किसी भी भाषा में आप लिखो, आप राजस्थानी में लिखो, पंजाबी में लिखो, मराठी में लिखो, बंगाली में लिखो, आप तेलुगु में लिखो, तमिल में लिखो, तो सभी संगीतकार क्या है, ये एक गीतकार एक ही वर्ग में माने जाते हैं। तो इसमें आप देखेंगे नंबर वन एकदम सही है। तो चार ऑप्शन थे, एक सही है, दो सही है, तीन सही है या एक या दो सही है। तो हमने क्या लगा दिया, पहला सही है, बाकी दो हमारे गलत है, तो हमने नंबर वन पे सही कर दिया। अब आते हैं नंबर फाइव पे, क्या दिया है, उपयुक्त गद्यांश में हिंदी फिल्म फिल्मी गीतों की किस विशेषता पर सर्वाधिक बल दिया है? कौन सी विशेषता है जिस पर सबसे अधिक बल दिया गया, जोर दिया गया? पहला है ये गीत कलात्मक श्रेष्ठता और सर्वधर्म समभाव को अभिव्यक्त करते हैं। दूसरा है ये गीत सांप्रदायिक सद्भाव को अभिव्यक्त करते हैं। चौथा तीसरा है ये गीत पारस्परिक प्रेम और सद्भाव को अभिव्यक्त करते हैं। चौथा है ये गीत हमारी तहजीब और खूबसूरती को अभिव्यक्त करते हैं। तो इस गद्यांश में जो सबसे अधिक जिस विशेषता पर बल दिया गया है वो है ये गीत हमारी तहजीब और खूबसूरती को अभिव्यक्त करते हैं। हमारी तहजीब क्या है?
सर्वधर्म संप्रदाय, हम है ना धर्मनिरपेक्ष हमारा राष्ट्र है, इस बात सारी तहजीब को जहाँ बयां कर रहे हैं वहीं हमारी सारी देश की खूबसूरती भी इससे बयां होती है कि हमारे संस्कार कैसे हैं। ये सारी चीज़ें हम गीतों में मिलजुल कर जिसको व्यक्त करते हैं, ये सारे विश्व के सामने परिलक्षित होती है। अब हमारे पास आ गया खंड का का दूसरा प्रश्न। तो अब आपको समझ में आ गया, एक प्रश्न के अंदर पांच उप प्रश्न थे। अब दूसरे प्रश्न में क्या होगा, हमारे पास सामने फिर एक अपठित काव्यांश आया है, इसके अंदर फिर से हमारे सामने पांच प्रश्न रहेंगे, यानी कि एक नंबर का एक प्रश्न रहेगा। बहुविकल्पीय है तो एक नंबर का एक रहेगा। चलिए देखते हैं क्या है। निम्नलिखित काव्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय वस्तुपरक प्रश्नों के उत्तर सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर दीजिए। हमारे सामने क्या रखा है, एक अपठित काव्यांश रखा है और इस पर आधारित पांच प्रश्न पूछे गए हैं। तो सबसे अब चूंकि अपठित है तो इसे आपको बहुत ध्यान से पढ़ना होगा, तभी आप आंसर्स दे पाओगे। देखिए क्या है, हम धरती के बेटे बड़े कमेरे हैं, भरी थकान में सोते फिर भी उठते बड़े सवेरे हैं, धरती की सेवा करते हैं कभी न मेहनत से डरते हैं, लू हो चाहे ठंड सयानी चाहे झरझर बरसे पानी, ये तो मौसम है हमने तूफानों के मुंह फेरे हैं। तो अब यहाँ पर हम धरती के बेटे बड़े कमेरे हैं, कमेरे मतलब हम परिश्रमी हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले। ये जो हमारे सामने काव्यांश आया है ये किसके ऊपर है, ये जो हमारे किसान होते हैं ना, इनको किसी भी मौसम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो हर मौसम में परिश्रम बहुत तगड़ा करते हैं, है ना, हम सभी जानते हैं। तो वही उन्होंने बोला भरी थकान में सोते, यानी कि पूरे दिन हम इतना परिश्रम करते हैं कि हम पूरी तरीके से थक जाते हैं और फिर सो जाते हैं, और फिर बहुत ही जल्दी सुबह उठ भी जाते हैं। आप गांव में किसानों को देखिए ना, जब सूरज की पहली किरण फूटती है उससे पहले ही वो लोग उठ चुके होते हैं, और जैसे ही अंधेरा होता है, चूंकि पूरे दिन वहाँ पे क्या है ना, दिन की रोशनी के अकॉर्डिंग काम काम चलता है, है कि मतलब सुबह अगर पाँच बजे उजाला हो रहा है तो वो तब तक उठ जाते हैं, उनके नित्य कर्म हो जाते हैं और वो खेतों में पहुँच के अपना काम शुरू कर देते हैं। और जैसे ही शाम होने लगती है वो अपने अपने घर को वापस आ जाते हैं, और जैसे ही अंधेरा हुआ उनका दिन समाप्त, तो वो लोग सो जाते हैं। तो उसी तरह पूरा दिन परिश्रम करने के बाद वो लोग क्या करते हैं, सुबह बहुत जल्दी उठ भी जाते हैं। धरती की सेवा करते हैं, अर्थात यहाँ पर कौन धरती की सेवा करते हैं, वो है किसान। कभी न मेहनत से डरते हैं, लू हो चाहे ठंड सयानी चाहे भर से झरझर पानी, यानी कि हम कभी भी मेहनत करने से डरते नहीं है, चाहे मौसम जैसा हो, ठंडी हो गर्मी हो बरसात हो, हर समय हम मेहनत के लिए तैयार रहते हैं। ये तो मौसम है हमने तूफानों के मुंह मोड़े हैं, यानी कि ये तो मौसम है जिनसे हम नहीं डरते, हम तो भरे तूफानों में भी निकल जाते हैं अपनी खेती को देखने और बचाने के लिए।
खेत लगे हैं अपने घर से, क्या है? खेत लगे हैं अपने घर से, हमको गरज नहीं दफ्तर से, दूर शहर में रहने वाले सीधे साधे भोले भाले, रखवाले अपने खेतों के जिनमें बीज बिखेरे हैं, हाथों में लेकर हर हसिया, गाते गाते नई फसल के रसिया, धरती को साड़ी पहनाते, दूर दूर तक भूख मिटाते, मुट्ठी पर दानों को रखकर कहते हैं बहुत तेरे हैं। तो अब यहाँ पर देखिए क्या कह रहे हैं वो, हमारे जो घर हैं उन्हीं के बगल में हमारे खेत लगे होते हैं। यही होता है ना किसानों को। हमको गरज नहीं दफ्तर से, यानी कि हम ऑफिस नहीं जाते, हम कहाँ जाते हैं? हम अपने खेतों पे जाते हैं। किससे बात हो रही है? किसानों के लिए बात हो रही है। दूर शहर में, दूर शहर से रहने वाले, अब हम कहाँ रहते हैं? हम गाँवों में रहते हैं। कहाँ से दूर रहते हैं? शहरों से दूर गाँवों में रहते हैं। सीधे साधे भोले भाले किसान, कितने सीधे साधे भोले भाले होते हैं। रखवाले अपने खेतों को जिनमें हमने बीज बिखेरे। हम अपने खेतों के रखवाले होते हैं, क्योंकि हमारे लिए वो खेत ही हमारे सब कुछ होते हैं। और इन खेतों में क्या है, हमने अपने हाथों से उनमें बीज बिखेरे होते हैं, तभी तो फसलें उगती हैं। हाथों में लेकर हल हसिया, गाते नई फसल के रसिया। जब नई फसल का उग जाती है, खड़ी हो जाती है, तो हम हल बोते समय तो हम हल चलाते हैं, और जब फसल खड़ी हो जाती है तो उनको काटने के लिए हम हंसिया लेकर चल देते हैं और जो है गीत गाते रहते हैं। धरती को साड़ी पहनाते, दूर दूर तक भूख मिटाते। अब धरती को साड़ी पहनाने का तात्पर्य क्या है? धरती प्लेन होती है, उस पर हरियाली की साड़ी पहनाते हैं। खेती हो जाती है ना, तो खेत कैसे हरे भरे हो जाते हैं, तो वही चीज़ क्या है, हम खेतों को साड़ी, खेतों में जहाँ फसल खड़ी हो जाती है, चारों तरफ हरियाली दिखती है, तो वो क्या कहते हैं, धरती माँ को हमने साड़ी पहनाई है। दूर दूर तक भूख मिटाते, मतलब सभी लोगों के हम भूख मिटाते हैं। भाई वो अनाज उपजाते हैं तभी तो हमको मिलता है और हमारी भूख मिटती है। मुट्ठी पर दानों को रखकर कहते हैं बहुत तेरे। हम मुट्ठी में दानों को रखते हैं और कहते हैं बहुत हैं, अर्थात वो जरा से ही दानों से इतनी बड़ी खेती लहलहाती है, होता है ना। तो वो क्यों अपने परिश्रम, इतने से दानों से इतनी खेती अनाज उपजाना और इतनी मेहनत करना उनके काम है। हम धरती के बेटे बड़े कमेरे, भरी थकान में सोते फिर भी उठते बड़े सवेरे। हम क्या है, हम धरती के बेटे क्या हैं, बहुत परिश्रमी हैं, पूरे दिन मेहनत करके थकान से रात में सोते हैं और सुबह बहुत जल्दी उठ जाते हैं। तो ये रहा हमारा अपठित काव्यांश। अब इस काव्यांश पे पांच जो बहुविकल्पीय प्रश्न हैं उनको देखते हैं। पहला प्रश्न है, हम धरती के बेटे बड़े कमेरे में कमेरे का आश्रय क्या है? मैंने आपको बताया ना, ये कमेरे शब्द का अर्थ अर्थ क्या था, हमने बताया था परिश्रमी। यहाँ देखिए, परिश्रमी काम के किसान या मजदूर, तो सही ऑप्शन ये क्या है, वो है परिश्रमी, अर्थात मेहनत करने वालों से यहाँ तात्पर्य लिया गया है।
दूसरा प्रश्न है, कवि ने किसानों को फसलों का रसिया कहा है क्योंकि वे, अब क्यों फसलों के रसिया हैं, ऐसा क्यों उन्होंने कहा है? क्योंकि क्या है वे, यानी कि किसान क्या हैं, फसलों को उगाते हैं, फसलों को काटते हैं, फसलों से प्रेम करते हैं, फसलों को बेचते हैं। अब रसिया कौन होता है? जो रस का प्रेमी हो। और ये किसके लिए? प्रेमी के लिए भी बोला जाता है। किसके लिए बोलते हैं? प्रेमी के लिए भी। तो जो अपनी फसल से प्रेम करता है उसके लिए हम क्या कह सकते हैं? प्रेमी। तो क्यों रसिया क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वो फसलों से प्रेम करता है, इसीलिए उन किसानों को उन्होंने रसिया कहा है। प्रश्न संख्या तीन है, किसान धरती सेवा डैश करते हैं। किसान धरती की सेवा डैश करते हैं। कैसे करते हैं? फसल, खेतों में फसल उगाकर, सर्दी गर्मी बरसात सहकर, बिना परिश, बिना विश्राम परिश्रम कर, खेतों के पास घर बनाकर। अब किसान धरती की सेवा कैसे करता है? वो क्या करता है? फल चला, हल चलाता है, उसमें गुड़ाई करता है, एक तरीके से उसको अच्छी तरीके से उसकी क्या कर रहा है? सेवा कर रहा है। तो इसे क्या है? खेतों में फसल उगाकर वो धरती की सेवा करता है। अब जैसे घर में ही हम किसी के, हमारे बुजुर्ग हैं तो उनको क्या है, हम उनके पैर दबाते हैं, सर, सर में तेल लगाएंगे, होता है ना, हम उनकी सेवा इस तरीके से करते हैं। तो उसी तरीके से किसान क्या करते हैं, धरती की जो है वो सेवा करते हैं, उन्हें उसमें जोतते हैं, फल उगाते हैं, बीज बोते हैं, तो उस तरीके से वो सेवा करते हैं। प्रश्न संख्या चार है। अब देखिए कथन और कारण वाला ही हमारे सामने ऑप्शन आया है। कथन ए और कारण आर पर विचार करते हुए सही विकल्प चुनिए। अब हमारे सामने एक कथन है ए और एक कारण है, ठीक है, इसे हमें अच्छे से पढ़ना है, फिर उसके बाद हमें नीचे जो ऑप्शंस दिए हैं उन पर करना है। ठीक, क्या है? हमारे घर खेतों के पास स्थित है, ये क्या है? कथन। कारण क्या है? हमारे घर शहरों से दूर होते हैं, ठीक है। अब आप देखोगे ये दोनों स्टेटमेंट कविता में आए हैं, यानी कि कथन ए जो है वो भी आया है, कथन आर भी आया है, ठीक है, दोनों आए, लेकिन कथन ए को कारण आर जो है वो सही से व्याख्यायित नहीं कर रहा है, ठीक है ना। हमारे घर खेतों के पास है ये सही है, हमारे घर शहरों से दूर है ये भी सही है, लेकिन इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है लेकिन व्याख्या सही से नहीं हो रही है। तो ऑप्शन पढ़ते हैं, देखिए क्या है यहाँ पर। पहला है ऑप्शन, कथन ए सही है किंतु आर, कारण आर गलत है, नहीं। कथन ए गलत है किंतु कारण आर सही है, ये भी गलत है। कथन ए और कारण आर सही है और कथन ए कारण आर की सही व्याख्या करता है। हम इनको यहाँ पर व्याख्या करते सही समझ में नहीं आ रहा है, उसको ठीक से एक्सप्लेन तो कर नहीं रहा है। तो नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, कथन ए व कारण आर सही है और कथन ए कारण आर की सही व्याख्या नहीं है। तो मुझे ये ऑप्शन एकदम सही ले रखा है, बनस्पत ये भी गलत है। तो सही हमारा क्या आया, ये लास्ट वाला, कथन ए और कारण आर सही है और कथन ए कारण आर की सही व्याख्या नहीं है, उसको ठीक से एक्सप्लेन नहीं किया है यहाँ पर। यहाँ पर अगर क्या होता, कि अगर वो ये बोलता कि हमारे घर खेतों के पास हैं और हम जो है हमको दफ्तर जाने की कोई टेंशन नहीं है, तो वो सही व्याख्यायित करता, सही होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर शहरों से दूर तो हैं, वो बात सही है, और खेत घर जो है वो खेतों के पास है, ये भी सही है, लेकिन सही एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। प्रश्न संख्या पांच है, हम किसानों ने धरती की धरती को फसलों के आवरण से ढक दिया है, निम्नलिखित किस पंक्ति का आश्रय है? अब हमारे सामने जो कविता आई थी ना, उसमें कौन सी ऐसी पंक्ति है जिसका अर्थ ये निकल कर आता है? ठीक है, क्या दिया है? हम किसानों ने धरती को फसलों के आवरण से ढक दिया है। आवरण मतलब ऊपर से किसी चीज से ढक देना, कोई चीज से, सही है। तूफानों के मुंह फेरे हैं रख वाले अपने खेतों को, धरती की साड़ी पहनाते दूर दूर तक भूख मिटाते। तो कौन सा है? वो है धरती को साड़ी पहनाते। अब यहाँ पर एक स्त्री अपने आवरण के तौर पर साड़ी पहनती है ना, उसी तरह ये धरती क्या है, वो एक इस, भारत माता है और उसको हमने साड़ी पहनाई है। तो सही ऑप्शन हमारा ये है गा वाला। ठीक, क्लियर हो गया। हमारा इसी के साथ काव्यांश खत्म हो गया। तो पांच क्वेश्चन थे, पांचों हमने कर लिए। अब हम आते हैं प्रश्न संख्या तीन पे, खंड का का हमारा प्रश्न संख्या तीन। यहाँ पर अब हमारे जो व्याकरण के चार टॉपिक हैं उस पर आधारित एक एक करके प्रश्न आएगा। यानी कि अब हमारे पास जो प्रश्न संख्या तीन है उस पर आ रहा है रचना के आधार पर भेद का। हमारा व्याकरण का एक टॉपिक है ना, तो इसमें क्या दिया है, निर्देशानुसार रचना के आधार पर वाक्य भेद पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर दीजिए। तो हमारा व्याकरण का एक टॉपिक है रचना के आधार पर भेद। हमारे चार टॉपिक दिए हैं, वाक्य, वाच्य, पद परिचय और अलंकार। ये चार टॉपिक हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है रचना के आधार पर भेद। इसके पांच प्रश्न दिए गए हैं और हमें चार प्रश्न करने हैं। तो क्या हुआ, फोर मार्क्स का हमारा ये पूरा प्रश्न है, यानी कि वन मार्क्स ईच रहेगा। तो जो भी आपको पांच में से एक हटाना हो, जो नहीं समझ में आ रहा है वो हटा दीजिए, बाकी चार प्रश्न कर लीजिए। पहला प्रश्न है यहाँ पर देखिए क्या है, रसूलन और बतूलन ने गाना गाया क्योंकि इसी से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। सरल वाक्य में बदलिए। तो अब जहां पर इस तरीके से आए जहां पर किसी स्टेटमेंट को बदलना है, ठीक है, उस कंडीशन में सबसे पहले आप निकाल लिया करो कि ये स्टेटमेंट है क्या, कौन सा वाक्य है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य या मिश्र वाक्य, तीन भेद होते हैं ना। तो यहाँ पर आपको देखना है पहला ये है क्या, रसूलन और बतूलन ने गाना गाया क्योंकि इसी से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। तो ये एक मिश्र वाक्य है। मिश्र वाक्य को हमें किसमें बदलना है, सरल वाक्य में। मिश्र वाक्य हमेशा दो स्टेटमेंट होते हैं जिन्हें अव्यय के माध्यम से आपस में जोड़ दिया जाता है, ठीक है। अब सरल वाक्य में क्या होता है, हमें उन दो स्टेटमेंट को एक स्टेटमेंट में लेकर आना होता है, ठीक है। तो अब इसमें देखना है कि नीचे जो चार ऑप्शंस दिए हैं इसमें कौन सा ऐसा वाक्य है जो सिंपल एक स्टेटमेंट में और जो वाक्य दिया गया है उसको ठीक से एक्सप्लेन कर रहा है।
रसूलन और बतूलन ने गायन से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। ठीक है, गाना गाया क्योंकि इसी से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। अब ध्यान देखिए, रसूलन और बतूलन के गायन से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है, ये एक ही वाक्य है। अब ये नहीं कि एक ही दिवस पढ़ा उस पर टिक कर दीजिए, नहीं, आगे पढ़िए। रसूलन और बतूलन जैसे ही गाती हैं अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। अब ध्यान देखिए, यहाँ पर जैसे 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 ही गाती हैं अमीरुद्दीन, अब ये दो शब्द हो गए, यानी कि ये सरल वाक्य, दो वाक्य हो गए, अब ये सरल वाक्य नहीं है, तो इसको हम कट कर देंगे। ये हमें अभी सरल वाक्य लग रहा है इसलिए हमने इसको पढ़ के छोड़ा हुआ है। आगे बढ़िए, रसूलन और बतूलन गाती हैं और अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। ऊपर वाला हमारा मिश्र वाक्य था, अब ये देखिए हमारा संयुक्त वाक्य आ गया, तो ये भी ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट आते हैं, रसूलन और बतूलन के गीतों से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर सबसे पहले बतूलन के गायन से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है और यहाँ गीतों से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। दोनों स्टेटमेंट एकदम सही है, सरल वाक्य हैं। अब जब इस तरीके के आप ऑप्शन में आ जाओ कि अरे ये तो दोनों सही हैं तो क्या होगा। अब सबसे पहले ध्यान रखिए, रसूलन और बतूलन ने गाना गाया, क्या आ रहा है, गाना गाया, यहाँ उनके गीत से नहीं दिया गया है, किससे, गा, गाने से दिया गया। तो सही ऑप्शन है गायन। गायन, गायन का अगर हम सब अर्थ निकाले तो क्या होता है, गाना गाना। यहाँ गीत है, यानी कि ठीक है उनके जो वो गीत लिखती है या वो गीत पढ़ भी ले, वहां पढ़ने से माध्यम हो जाएगा कि हम पढ़ लें या कोई और गा दे, तो कुछ भी हो जाए हम उससे खुशी मिलेगी। लेकिन यहाँ पर उनके बोली, उनकी बोली में कोई जो गाना गाती हैं वो उन्हें अच्छा लगता है, तो यहाँ पर गायन से अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है, इसलिए ये वाला वाक्य हमारा एकदम सही रहेगा। क्लियर हो गया। इस तरीके के ऑप्शंस आपके सामने आएंगे जहां आपको कंफ्यूज किया जाएगा, इसलिए आपको देखना है गाना गाया गया कि उनके गीतों से है। नेक्स्ट आते हैं, दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। हम्म, इस मिश्रित वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदलिए। अब यहाँ पर मिश्रित वाक्य दिया है, संयुक्त वाक्य में बदलना है, ये चीज ध्यान रखिएगा। मिश्रित वाक्य में भी दो वाक्य होते हैं, संयुक्त वाक्य में भी दो वाक्य होते हैं। मिश्रित वाक्य की पहचान क्या है कि एक वाक्य जो है वो दूसरे वाक्य पे डिपेंड होता है, हमेशा पहले वाक्य में अधूरापन रहता है, ये चीज हमें देखनी होती है। संयुक्त वाक्य में जो पहला स्टेटमेंट है अपने आप में स्वतंत्र रहता है, अगर उसके आगे का स्टेटमेंट ना भी लिखा जाए तो भी वो संपूर्ण लगता है। तो यहाँ पर हमें इन दोनों वाक्य, जो मिश्र वाक्य में जो अलग-अलग डिपेंडेंट वाक्य हैं, इनको दोनों अलग-अलग स्वतंत्र वाक्य बनाना है।
अब क्या दिया है, दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। अब ये इसको हमें दो अलग-अलग वाक्य में हम बनाएंगे। जैसे ही दूसरी बार हालदार साहब उधर से गुजरे उन्हें मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। जैसे ही गुजरे, अब यहाँ पे अभी भी पहला वाक्य जो है इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट वाक्य है, यानी कि पहला वाक्य दूसरे पर डिपेंड है, है ना, जैसे और उन्हीं के कारण, इसलिए ये क्या हो जाएगा, अभी ये मिश्र वाक्य है, तो हमने इसको कट कर दिया। नेक्स्ट आते हैं, दूसरी बार उधर से गुजरते समय हालदार साहब को मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। यहाँ दो स्टेटमेंट है, नहीं है, ये क्या है, ये सीधे सीधे एक सरल वाक्य है, तो इसको हमने कट कर दिया, हमें तो संयुक्त वाक्य बनाना है। दूसरा आते हैं, दूसरी बार हालदार साहब उधर से गुजरे और उनको मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। परफेक्टली संयुक्त वाक्य है क्योंकि यहाँ पे और एक समानाधिकरण समुच्चयबोधक अव्यय लगा हुआ है, तो ये एकदम परफेक्ट संयुक्त वाक्य है। लेकिन अभी भी हम इसको टिक नहीं कर रहे क्योंकि अभी एक ऑप्शन बाकी है, उसको भी पढ़ेंगे हम। जब भी हालदार साहब उधर से गुजरते हैं मूर्ति में अंतर दिखाई देता है। पहला स्टेटमेंट आप पढ़ो, जब भी हालदार साहब उधर से गुजरते हैं, इंडिपेंडेंट वाक्य है या डिपेंडेंट वाक्य है? ये डिपेंडेंट वाक्य है, यानी कि एक वाक्य दूसरे पर डिपेंड कर रहा है, तो उस कंडीशन में ये क्या हो गया, एक मिश्र वाक्य हो गया। इसे कट कर दिया, सही ऑप्शन हमारा गा है, तो इसको हमने टिक कर दिया। दूसरी बार हालदार साहब उधर से गुजरे, डिपेंड इंडिपेंडेंट वाक्य है, फिर उसके बाद उनको मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया, ये भी डिपेंडेंट वाक्य है, मगर इन दोनों को जोड़ने के लिए हमने यहाँ समानाधिकरण समुच्चयबोधक अव्यय लगाया है, तो ये एकदम परफेक्ट वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं नंबर थ्री, मिश्र वाक्य का उदाहरण है। अब यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, इन चार ऑप्शन में हमें मिश्र वाक्य देखना है जो एकदम परफेक्ट है। क्या है, अजमेर से पहले पिताजी इंदौर में थे। ये तो सिंपल सिंपल एक ही वाक्य है, तो मिश्र वाक्य, मिश्र वाक्य में तो दो वाक्य होते हैं और एक वाक्य दूसरे पर डिपेंड होता है, और ये क्या हो रहा है, ये तो सरल वाक्य है, तो ये तो गलत हो गया। हुड़दंग तो इतना मचाया कि कॉलेज वालों को थर्ड ईयर भी खोलना पड़ा। ठीक है, अब ये हमें कुछ डाउट में लग रहा है, चलो तब भी इसको रखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, दूसरा, हमने हुड़दंग मचाया और कॉलेज वालों ने थर्ड ईयर खोल दिया। ठीक है, अब यहां पर आप देख रहे हो दो स्टेटमेंट है, हमने हुड़दंग मचाया डिपेंडेंट वाक्य है, इंडिपेंडेंट वाक्य है, और फिर है कॉलेज वालों ने थर्ड ईयर खोल दिया, ये भी इंडिपेंडेंट वाक्य है। तो यहाँ पर ये एक संयुक्त वाक्य, बदलना किसमें है, मिश्र वाक्य, तो इसको भी हमने कट कर दिया। नेक्स्ट आते हैं, हमारे हुड़दंग मचाने के कारण कॉलेज वालों को थर्ड ईयर भी खोलना पड़ा। ये क्या हो गया, ये सरल वाक्य हो गया, तो ये भी नहीं सही। क्या है, हुड़दंग तो इतना मचाया कि कॉलेज वालों को थर्ड ईयर भी खोलना पड़ा, ये एकदम सही ऑप्शन है हमारा मिश्र वाक्य का। हम्म नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित वाक्यों में संयुक्त वाक्य पहचान कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक सही उपयुक्त सही विकल्प चुनिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में हमें देखना है संयुक्त वाक्य कौन सा है और जो भी सही है उसी के हिसाब से नीचे हम लगा देंगे आंसर में टिक। पहला है, असफल होने पर शोक करना व्यर्थ है। क्या ये एक संयुक्त, क्योंकि इसमें हमें संयुक्त वाक्य को पहचानना है, तो असफल होने पर शोक करना व्यर्थ है, ये एक सरल वाक्य है तो ये हमारा नहीं है। मैंने एक दिन, मैं एक दिन अमेरिका जाऊंगी तथा अपना शेष जीवन वहीं बिताऊंगी। अब आप यहाँ पर क्या देख रहे हो, मैं एक दिन अमेरिका जाऊंगी, पूरा इंडिपेंडेंट वाक्य है, ठीक है, पूरा स्वतंत्र वाक्य है। फिर उसके बाद दूसरा भी स्वतंत्र है, तो ये एक संयुक्त वाक्य है, इसको हम रखते हैं। आगे पढ़ते हैं, जैसे ही रमेश आया वैसे ही मोहन चला गया। यहाँ पर क्या है, एक वाक्य दूसरे पर डिपेंड है, तो ये हमारा एक क्या है, मिश्र वाक्य है, तो हमने हटा दिया। विद्यार्थी परिश्रमी है तो अवश्य सफल होगा। अब क्या है, विद्यार्थी परिश्रमी है, ये क्या है, ये एक स्वतंत्र वाक्य है, वो अवश्य सफल होगा, ये भी एक स्वतंत्र वाक्य है, ठीक है ना, तो ये भी हमारा सही है, तो हमारा दूसरा और चौथा ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर हम घा में टिक लगाएंगे, ये सही है। ये देखिए घा हमारा टू और फोर हमारा दोनों संयुक्त वाक्य है। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं नंबर फाइव। अब हमारे पास एक सूची से दूसरी सूची में हमको मिलान करना है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, सही विकल्प का चयन कीजिए। ये एक सूची वन है और ये सूची, यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है और यहाँ पर वाक्य के नाम लिखे। अब आपको उसमें देखना है और नीचे ऑप्शंस दिए हैं, इसमें आपको टिक करना है, ठीक है। पहले हम क्या करते हैं, स्टेटमेंट पढ़ते हैं और फिर इसको मिलाते हैं। सुरेश के आ जाने से सब प्रसन्न हो गए, कौन सा वाक्य है? ये एक सरल वाक्य है। तो पहला वाला हमारा कहाँ मिल गया, दूसरे से मिल गया। फर्स्ट का ऑप्शन क्या है, सेकंड। फिर दूसरा है, मैं युवा थी और शीला अग्रवाल की जोशीली बातों ने रगों में बहते खून को लावे में बदल दिया। पहला वाक्य देखिए क्या है, मैं युवा थी, पूरी तरीके से एक स्वतंत्र वाक्य है। दूसरा भी, शीला अग्रवाल की जोशीली बातों ने रगों में बहते खून को लावे में बदल, दूसरा भी स्वतंत्र है। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, एक संयुक्त वाक्य हो गया। तो दूसरे का ऑप्शन है तीसरा, ठीक। कुछ लोग इसलिए दान करते हैं कि उनका नाम हो, ये हमारा क्या है, मिश्र वाक्य। तो ये ऑप्शन हमारा पहला चला गया। तो पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा। अब यहाँ पर क्या आ रहा है, पहले का दूसरा। अब पहले का दूसरा देखो कहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, ये दोनों, ये दोनों तो हमारे कट गए ना, क्योंकि यहाँ पर पहले का पहला, पहले का पहला आ रहा है, तो वो ऑप्शन कट गया। हमारे पास ऑप्शन क्या है, पहले का दूसरा, पहले का दूसरा, दोनों सही है। फिर क्या, दूसरे का तीसरा है, दूसरे का तीसरा ये रहा, तीसरे का पहला ये, तो यानी कि हमारा ये खा ऑप्शन सही है, ये गलत है। देखते हैं, देखिए खा एकदम सही है, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा और तीसरे का पहला। तो इस तरीके से हम सूची का मिलान करेंगे।
अब हम आ गए प्रश्न संख्या चार पर। यहाँ क्या दिया है, निर्देशानुसार वाच्य पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर देने। अब हमारा व्याकरण का दूसरा टॉपिक है वाच्य, ठीक है। इस वाच्य को हम अब सारे ऑप्शंस को पढ़ेंगे और उस पर आधारित फिर जैसे भी आंसर होंगे। पांच प्रश्न दिए गए, हमें सिर्फ चार करने हैं। पहला है, बालगोबिन भगत कबीर को साहब मानते थे, कर्मवाच्य में बदलिए। अब क्या है, यहाँ पर आपको इसे बदलना है कर्मवाच्य में। ये एक कर्तवाच्य दिया गया है, बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते थे, यहाँ पर कर्ता पे डिपेंड है क्रिया। अब हमें क्या करना है, क्रिया को कर्म पे डिपेंड करना है, तो उसके लिए हम द्वारा या से शब्द लगाते हैं। अब नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, हम देखते हैं। बाल गो, अब यहाँ पर देखिए क्या है, बाल गोविंद भगत द्वारा कबीर को साहब माना जाता था। हम्म फिर आते हैं, बाल गोविंद भगत द्वारा कबीर को साहब माना जाता है। तो अब ये दोनों ही हमारे आ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा इस पे भी, ये नहीं कि द्वारा लग गया सीधे सीधे आपने बोल दिया कर्मवाच्य, क्रिया पे भी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि क्रिया के अकॉर्डिंग क्रिया ही हमारा भाववाच्य और कर्मवाच्य और कर्तवाच्य में अलग अलग रहता है। फिर है बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते हैं। फिर है ये तो हमारा क्या हो गया, ये तो हमारा कर्म कर्तवाच्य, सीधे से हमने इसको कट कर दिया। बाल गोविंद भगत से कबीर को साहब माना जाता है, ये स्टेटमेंट ही सही नहीं है, तो इसको भी हम कट कर देंगे। तो हमारे हिसाब से जो सही ऑप्शन आ रहा है वो है हमारा का। हमने बोला था ना क्रिया में दीजिए, क्रिया में ध्यान दीजिएगा। बाल गोविंद भगत द्वारा कबीर को साहब माना जाता था, ठीक है ना, यही पे मानते थे, इसको हमने सीधे सीधे किसमें, यहाँ पर पहले स्टेटमेंट में कर्मवाच्य में बदल दिया। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, भोर में लोगों से बाल गोविंद का गीत नहीं सुना गया, वाक्य में वाच्य है। अब क्या है, भोर में लोगों से बाल गोविंद का भगत नहीं गीत नहीं सुना गया, कौन सा है, कर्मवाच, भाववाच, कर्तवाच या कर्त और कर्मवाच। तो सीधे सीधे अगर हम इसको देख रहे हैं तो ये एक भाववाच्य, नहीं सुना गया, ठीक है, नहीं सुनते हैं जैसा शब्द नहीं है, हम क्या नहीं सुना गया, इसलिए ये सीधे क्या हो गया, भाववाच्य में हो गया। प्रश्न संख्या तीन है, धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं। उदाहरण है, धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, ये किसका उदाहरण है, भाववाच का, कर्तवाच का, कर्मवाच का या विचार? विचारवाच्य तो होता ही नहीं, तो तीन ऑप्शन होते हैं, तो ये सीधे सीधे हमारा ऑप्शन हो रहा है कर्तवाच का, जहां पर क्रिया बच्चों के द्वारा संपन्न की जा रही है। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित वाक्यों में भाववाच्य का उदाहरण है। चार ऑप्शन दिए हैं, हमें भाववाच्य का उदाहरण खोजकर निकालना है। तो देखिए क्या है पहला ऑप्शन, माताजी मिठाई बना सकती हैं।
दूसरा है मुझसे बैठा नहीं जाता। तीसरा है भगवान द्वारा हमारी रक्षा की जाती है। गर्मियों में छत पर सोया जाता है। तो यहाँ पर दो जो हैं वो हमारे भाववाच्य हैं, वो है नंबर टू और नंबर फोर। देखिए क्या है, मुझसे बैठा नहीं जाता, गर्मियों में छत पे सोया जाता है। ये दोनों क्रिया को देखकर आप पता कर सकते हैं कि ये दोनों ही भाववाच्य के उदाहरण हैं। तो नंबर आ गया टू और फोर, एकदम हमारा सही है। नंबर फाइव है। अब हमारे पास फिर से सूची है, हमें सूची का मिलान करना है। देखिए क्या है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। हम्म पहला क्या है, गर्मियों में लोग खूब नहाते हैं। दूसरा ऑप्शन है गोपाल से पत्र लिखा जाता है। तीसरा है धूप में चला नहीं जाता। तो पहला ऑप्शन देखिए क्या है, गर्मियों में लोग खूब नहाते हैं। तो क्रिया किस पे है, वो जो क्रिया करी जा रही है जिसके द्वारा, कौन, लोगों के द्वारा। तो सही ऑप्शन है ये एक कर्तवाच्य है। ये हो गया गोपाल से पत्र लिखा जाता है, ये एक कर्मवाच्य है। धूप में चला नहीं जाता, ये एक भाववाच्य है। तो देखिए क्या है, पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा। तो पहले का दूसरा कहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं, ये दोनों तो पहले ही कटोगे क्योंकि उनका पहले का पहला है। अब हम आ जाते हैं इधर पे, पहले का दूसरा, पहले का दूसरा, फिर दूसरे का तीसरा, दूसरे का तीसरा और तीसरे का पहला। तो ऑप्शन हमारा खा एकदम सही है। ये देखिए, ठीक, सूची हो, इनको सभी सुमेलित करते समय बहुत ध्यान रखिएगा आप। हम्म अब हम आ गए हमारे प्रश्न संख्या पांच पर। प्रश्न संख्या पांच में क्या दिया है, निर्देशानुसार पद परिचय पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर दीजिए। अब हमारे पास हमारा <coughs> तीसरा टॉपिक पद परिचय आया। इसमें पांच प्रश्न पूछे गए हैं जिसमें से हमें सिर्फ चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है, तो चलिए पद परिचय में हम अंडरलाइन वर्ड्स को लेकर चलते हैं, इन्हीं को हम करेंगे। पहला प्रश्न है, हम देहरादून घूमने गए, रेखांकित पद का परिचय होगा। अब रेखांकित पद है हम। हम क्या होता है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, क्या होता है? हम होता है सर्वनाम। ठीक, क्लियर। इसके अलावा जो ऑप्शंस बच रहे हैं उन्हें काट के अलग कर दूं। संज्ञा है, ठीक है, और सार्वनामिक विशेषण, ये दोनों सर्वनाम है, इनको हम रख रहे हैं, बाकी इन दोनों को काट दो। ये दोनों हमारे पास इस तरीके से हमारे ऑप्शंस कम हो जाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आया दोनों सर्वनाम है। हम क्या होता है, हम किस में आते हैं, प्रथम पुरुष में आते हैं। ठीक है, दोनों ही प्रथम पुरुष हैं, बिल्कुल सही। हम देहरादून घूमने गए, अब यहाँ पर पुल्लिंग है, बिल्कुल सही है। हम देहरादून घूमने गए तो हम के साथ क्या है, कई लोग आते हैं, तो ये क्या है, बहुवचन, एक वचन। तो सही क्या हो गया, बहुवचन है, एक वचन नहीं है, कर्ता कारक है, क्योंकि हमारे द्वारा कार्य हो रहा है। तो सही ऑप्शन हमारा हो गया खा। तो एक एक स्टेप से बढ़ोगे ना तो आप बहुत इजीली ये सारे काम कर लेंगे।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नंबर टू प्रश्न है, शशि दसवीं कक्षा में पढ़ती है, रेखांकित पद का परिचय होगा। किसमें अंडरलाइन है? दसवीं में। दसवीं किससे संबंधित है? कक्षा से संबंधित है। कक्षा क्या है? संज्ञा। संज्ञा की विशेषता, संज्ञा के बारे में जो कोई भी शब्द चीजें बताई जा रही है वो हमेशा क्या रहते हैं? विशेषण रहते हैं। ठीक है, विशेषण के अलावा जो भी ऑप्शन है उनको कट कर दीजिए। विशेषण, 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 यानी कि चारों ही विशेषण हैं। चलिए आगे अब इसमें हम नहीं कर सकते। अब आते हैं विशेषण के ऑप्शन में। विशेषण का ऑप्शन यहाँ पर क्या है? ये संख्या को बता रहा है, दसवीं, तो संख्यावाचक रखेंगे, इसके अलावा सब कुछ हटा देंगे। अब ये देखिए यहाँ पर हमने परिमाण बचा हटा दिया, गुणवाचक हटा दिया, दो बचे संख्यावाचक। अब क्या दसवीं हमारा क्या है? स्त्रीलिंग है, बिल्कुल सही है। एक वचन है कि बहुवचन है बताइए? जाहिर सी बात है कि ये एक जो है एक वचन बता रहा है। क्यों? क्योंकि कक्षा तो एक ही है ना हमारी। हमेशा याद रखना, दसवीं नहीं बोलोगे दस नंबर है तो बहुवचन है, बिल्कुल नहीं। अगर हमारी संज्ञा एक वचन है तो विशेषण एक वचन रहेगा, और कक्षा, हमें कक्षाएं नहीं बोल रहे हैं, हम क्या बोल रहे हैं? कक्षा बोल रहे हैं, इसलिए ये एक वचन ही रहेगा हमेशा। तो ये क्या हो गया? एक वचन, और कक्षा इसका विशेष है, एकदम सही। तो बिल्कुल कंफ्यूजन कि नंबर है तो हम इसको बहुवचन में कर देंगे, ये ऐसा नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं नंबर थ्री पे। अब है नेक्स्ट हमारे पास में तीसरा प्रश्न है, वह स्कूल से अभी अभी आया है, रेखांकित पद का परिचय होगा। अब वह स्कूल से, अब स्कूल क्या है? एक इमारत का, इमारत का नाम है ना इसका है, तो ये सीधे सीधे हमारा क्या हो गया? एक संज्ञा हो गई। तो अब देखिए यहाँ पर सभी संज्ञा है। अब यहाँ पर स्कूल का नाम तो नहीं दिया है, तो अब ये क्या होगा? व्यक्तिवाचक की जातिवाचक। तो सीधे सीधे हमारा ये क्या हो जाएगा? ये जाति, क्योंकि वो सभी स्कूलों को के बारे में ले रहा है, तो सीधे ये हमारा हो गया क्या? जातिवाचक। तो हम यहाँ व्यक्तिवाचक दोनों ही काट देंगे। ठीक है, अब क्या आ रहा है? स्कूल से, अब ये बहुवचन है या एक वचन है? जाहिर सी बात है एक स्कूल से आया है, तो ये हमारा क्या हो गया? एक वचन है, पुल्लिंग है, अपादान कारक है। तो सही ऑप्शन हमारा हो गया एंड वाला। अपादान कारक में हमेशा याद रखिए यहाँ पर से लगा हुआ है ना, से शब्द जहां पर कोई चीज किसी से अलग होती है, जब वहां पर से लगा हो तो वो अपादान कारक होता है। से दो जगह आता है, कर्ता ने, कर्म को, करण से। तो एक से कहाँ आया? करण में आया, करण कारक में, और दूसरा से आता है आपका अपादान कारक में। जहां पर कोई चीज किसी से अलग हो रही है वहां पर हम से का इस्तेमाल करते हैं, तो वो हमेशा अपादान कारक। जैसे यहाँ पर क्या है, वो स्कूल से अलग हुआ है क्योंकि वो घर आया है, स्कूल से अलग होकर घर आया है, तो यहाँ पर अलगाव हुआ ना, तो इसलिए ये क्या होगा? अपादान कारक। तो सही ऑप्शन हमारा है संज्ञा है, जातिवाचक, एक वचन, पुल्लिंग, अपादान कारक। ठीक, अब आ गए हम नेक्स्ट, वह मेरी बात पर बहुत हंसा।
रेखांकित पद का परिचय होगा। अब बहुत के नीचे अंडर है, अंडरलाइन है। अब बहुत जो है वो किसके लिए हो रहा है? हंसने के लिए हो रहा है। किससे संबंधित है? क्रिया से संबंधित है। और क्रिया के बारे में जो शब्द कहीं पर बताता है तो वो हमेशा क्या कहलाता है? क्रिया विशेषण कहलाता है। अब क्रिया विशेषण के अलावा जो ऑप्शन है उन्हें कट कर दीजिए। अब आप यहाँ देख रहे हैं परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, विशेषण संख्यावाचक, तो ये एक विशेषण नहीं है। विशेषण परिमाणवाचक ये भी नहीं है, विशेषण परिमाणवाचक नहीं, तो ये क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, हंसना क्रिया की विशेषण। अब ध्यान दीजिए ये सभी विशेषण हैं और ये क्रिया विशेषण है, क्योंकि ये क्रिया से संबंधित है। हमेशा याद रखिए क्रिया से संबंधित जो भी विशेषता बताई जा रही है वो हमेशा क्या रहता है? क्रिया विशेषण। तो ऑप्शन हमारा पहला सही है, क्योंकि इसमें सीधे सीधे है, बाकी तीन विशेषण है, एक क्रिया विशेषण है। नंबर फाइव पे आ जाते हैं। योग्य पिता की संतान भी योग्य होती है, अंडरलाइन वर्ड है क्या? संतान। रेखांकित पद का परिचय होगा। अब संतान शब्द जो है वो क्या हुआ? वो संज्ञा हुआ। अब यहाँ पर संतान पूरी कम, संतान कम्युनिटी के बारे में ही बता रहा है, तो वो क्या है? एक जातिवाचक संज्ञा है। अब इसके अलावा जो ऑप्शन है उन्हें आप हटा दो। अब यहाँ पर आप देख रहे हो जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, गुणवाचक, तो हमने गुणवाचक ये तो विशेषण है ही नहीं तो हटा दिया। यहाँ पर क्या है? ये व्यक्तिवाचक नहीं है तो हमने ये भी हटा दिया। अब संतान भी योग्य होती है। अब यहाँ पर क्या है? संतान स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, क्या होता है? अब जहां पर किसी भी शब्द का आपको लिंग पता करना हो उसकी क्रिया पे चले जाइए, आपको पता चल जाएगा। संतान भी योग्य होती, तो संतान क्या हो गई कि क्या, क्या हुई? वो हुई हमारी स्त्रीलिंग हुई, ठीक है। और ये एक वचन है क्योंकि एक ही संतान की बात हो रही है, तो सिंपल सिंपल ये सीधी ये हमने पुल्लिंग को कट कर दिया। ऑप्शन हमारा हो गया पहला एकदम सही, ठीक। तो यहां पर हमारा ये क्वेश्चन खत्म। अब आ गए प्रश्न संख्या छह पर। यहाँ क्या दिया है? निर्देशानुसार अलंकार पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर दीजिए। अब हमारा व्याकरण का जो चौथा टॉपिक है वो है अलंकार। इस पे आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं, हमें सिर्फ चार के उत्तर देने हैं। ध्यान से पढ़िएगा, हर अलंकार का अपनी कोई ना कोई पहचान होती है, उसी के हिसाब से हम चलेंगे। हाँ, क्या है? सुनत जोग लागत ऐसो ज्यों करहु ककरी। अलंकार क्या है बताना है आपको। अब यहाँ पर हमने आपको बताया है जहां पर कोई चीज आपको बोले अरे ये ऐसी लगती है, मान लो कि जान लो ऐसा लगता है, तो वहां पर हमेशा क्या होता है? उत्प्रेक्षा। जहां पर आपको सपोज करने के लिए कंडीशन बोली जाती है वो आपकी क्या होती है? उत्प्रेक्षा अलंकार। यहाँ पर दिया है सुनत जोग ऐसा, यानी कि ये जोग का संदेश हमें ऐसा लगता है जैसे कि हमारे मुंह में कोई एक कड़वी ककड़ी आ गई हो।
तो ये हमारा क्या है, मान लो हमें ऐसा लग रहा है, जैसे मान लो ऐसा कि कड़वी ककड़ी आ गई है, तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार के कुछ कीवर्ड्स होते हैं जिनको देखकर हम पहचान सकते हैं, जैसे है ज्यों त्यों जनहु मनहु, ये जानो मानो जैसे शब्द। तो यहाँ पर क्या आया, देखियो ज्यों आया, तो इसको देखकर हमने सीधे बोल दिया कि ये एक उत्प्रेक्षा अलंकार है, सीधे सीधे ऑप्शन। ठीक, नेक्स्ट आते हैं ऑप्शन, प्रीति नदी में पाँव न बोरियों रेखांकित में अलंकार है। प्रीति नदी, ये रेखांकित शब्द है, हमें निकालना क्या है इसमें, ये कौन सा अलंकार है। प्रीति नदी, प्रीति मतलब क्या होता है, प्रेम, नदी मतलब नदी, ठीक है, प्रेम की नदी। यहां पर क्या किया गया, नदी की विशेषता क्या है, वो प्रेम की नदी है। हम्म, अब यहां पर इन दोनों को एक बताया गया है कि नदी के जैसे नदी में हम पैर डुबोते हैं, है ना, तो हमारी क्या है, हमें ठंडक प्राप्त होती है। वैसे प्रेम रूपी नदी में हम करेंगे, पैर डुबोएंगे तो हमें क्या होगा, हमें प्रेम प्राप्त होगा। अब यहाँ पर इन दोनों को की जो विशेषताएं हैं उन्हें एकदम सिमिलर कर दिया गया है। इतना सिमिलर किया गया है कि इनके बीच की जो भिन्नता थी उसको भी पूरी तरीके से हटा दिया गया है, यानी कि इन दोनों को एकदम आपस में मिला दिया गया है। तो ये हमारा क्या हो गया, रूपक अलंकार। जहां पर हम शब्दों के बीच में सारी भिन्नताओं को मिटाकर आपस में एक कर देते हैं, वो होता है हमारा रूपक अलंकार। अब इसको समझने के लिए हम आपको बताते हैं, जहां पर एक उपमा वाला शब्द होगा और उनके बीच की सारी भिन्नताओं को हटाकर सिर्फ एक ये योजक चिन्ह लगा दिया जाएगा, वहां पर हमेशा रूपक अलंकार होगा। यहाँ पर नदी की विशेषता क्या है, वो प्रीति की नदी है, एक विशेषण है एक विशेष है, और इन दोनों के बीच जो है हमने क्या इस्तेमाल किया है, एक योजक शब्द का, योजक चिन्ह का इस्तेमाल किया है। तो ये हमारा क्या हो गया, रूपक अलंकार हो गया। सही सही। और इस पंक्ति का अर्थ है क्या, प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, यानी कि ये गोपी गोपियां जो हैं वो उद्धव से बोल रही हैं कि तुम श्री कृष्ण के पास रहे और उनकी प्रेम रूपी नदी में तुमने जो है अपने पाँव तक नहीं बोरे, यानी कि पाँव तक तुमने डुबोए नहीं, उसमें उसमें नहाना स्नान करने की बात तो दूर, तुमने अपने पैर तक नहीं डाले, अर्थात तुमने उनसे लगाव रखा ही नहीं। नेक्स्ट आते हैं नंबर थ्री, उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। अब क्या, उस काल मारे क्रोध के, यानी कि उसको इतना ज्यादा गुस्सा आया कि उसका तन कांपने लगा। इतना गुस्सा आ रहा था कि उसके गुस्से से उसको अपना तन कांप रहा था। होता ना किसी को गुस्सा आता है एकदम इतनी तेज गुस्सा आता है कि एकदम किटकिटा के एकदम तन तन कांपने लगता है। तो उसको देखकर ऐसा लग रहा था मानो हवा के जोर से सोता हो, यानी कि इतनी तेज हवा चल रही है कि जो सागर की लहरें हैं वो उफान पर आ रही हैं, मानो ऐसा लग रहा हो। तो अब यहाँ पर क्या है, आपको फिर से सपोज करने के लिए बात में बोला जा रहा है कि वो उसका गुस्से से शरीर ऐसा कांप रहा था जैसे हवा के जोर से कोई सागर जो है, जो शांत था, उसमें बहुत ज्यादा भयंकर लहरें उठने लगी। तो जहां पर सपोज करने की बात होती है वहां हमेशा क्या रहता है, उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार का कीवर्ड क्या था, ज्यों त्यों, मानो मा, मानो, जानो, जनऊ, मनऊ, ये शब्द थे ना। तो यहाँ देखो मानो शब्द लगा है ना, तो इससे सीधे सीधे हमने क्या निकाल लिया कि ये एक उत्प्रेक्षा अलंकार है। नंबर फोर आते हैं, निम्नलिखित में उपमा अलंकार आपको बताना है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उपमा अलंकार बताना है। बादल गरजो, दूसरा है घेर घेर घोर गगन धराधर हो, फिर है ललित ललित काले घुंघराले बाल, फिर है बाल कल्पना कैसे पाले। अब उपमा अलंकार में क्या होता है, किसी की किसी को किसी से कंपेयर करते हैं, ये हमें पता है। फिर दूसरा इसमें एक चीज पहचान हमने आपको बताई, उपमा वर्ड में कुछ जो है कुछ शब्द होते हैं जिनको हम देखकर समझ समझ सकते हैं। वो शब्द क्या होते हैं, सा, सी, से, सम, सरिस जैसे शब्द। अब यहाँ पर आप क्या शब्द देख रहे हो, से देख रहे हो, ठीक है ना। बाल कल्पना कैसे पाले, ठीक है ना। तो यहाँ पर सही हमारा उपमा अलंकार है घा। चलिए अब आते हैं नंबर फाइव पे, अवधि आधार आस आवन की में अलंकार है। तो देख के पहचान गए होंगे, देखिए एकदम सही है। अवधि आधार आस आवन, आवरण की आवनति बार बार हुई है जिससे पंक्ति कितनी सुंदर लग रही है। तो सीधे सीधे क्या हो गया, अनुप्रास अलंकार। हम्म और इसी के साथ हमारा यहाँ पर व्याकरण सेक्शन खत्म हुआ। अब हम क्या आ गए प्रश्न संख्या सात में, जहां हमारी क्षितिज बुक के गद्य खंड का एक गद्यांश रखा गया है जिसे हमें पढ़ना है और उस पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों को करना है। और यहाँ पर जो है ना ये कितना रहेगा, फाइव मार्क्स, यानी कि वन मार्क्स ईच। चलिए देखिए क्या है, पहले हम पढ़ते हैं प्रश्न को। निम्नलिखित पठित गद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहले ये पठित है तब भी हम इसको पढ़ेंगे। क्या है, जीप कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई तब भी हालदार साहब उस मूर्ति के बारे में ही सोचते रहे और अंत में इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि कुल मिलाकर कस्बे के नागरिकों का यह प्रयास सराहनीय ही है, कहा जाना चाहिए।
महत्व मूर्ति के रंग रूप या कद का नहीं है, उस भावना का है, वरना तो देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज होती जा रही है। अब क्या था, हालदार साहब कस्बे में आते, मूर्ति देखी उन्होंने कि अब भाई हर बार मूर्ति का चश्मा बदल रहा है, तो उन्होंने बोला कि ठीक है, ये नहीं देखना है कि मूर्ति का चश्मा बदल रहा है, यहाँ ये देखना है कि भावना कैसी है। उस मूर्ति पे चश्मा नहीं था तो उसकी कमी को पूरा करने के लिए वहां पर चश्मे बदल बदल कर लगाते गए। मतलब यहाँ पर लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना है। तो यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि वहां पर चश्मा अलग है, ये देखना है कि आजकल लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना है, वरना देशभक्ति आजकल कौन मानता है, कोई नहीं मानता। तो ये हमारा गद्यांश आगे है। दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। ध्यान से देखा तो पाया चश्मा दूसरा था। पहले मोटे फ्रेम वाला चौकोर चश्मा था, अब तार के फ्रेम वाला गोल चश्मा है। हालदार साहब का कौतूहल और बढ़ा। वाह भाई क्या आइडिया है, मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती है। तो जैसे उन्होंने देखा कि पहली बार जब मूर्ति देखी थी तो उसमें चश्मा था, जो चश्मा आप जैसे नेताजी लगाते वैसा चश्मा नहीं था, दूसरे जैसा मोटे फ्रेम वाला चौकोर चश्मा था। फिर दूसरी बार जब आए तो उन्होंने पतले तार वाला गोल चश्मा देखा, तो उनको लगा कि हाँ भाई पहले तो देशभक्ति को लेकर वो सेटिस्फाई हुए कि हाँ लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना है। फिर उन्हें सेटिस्फेक्शन क्या हुआ कि भाई ठीक है, मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती, चश्मा तो बदल सकती है, क्योंकि वहां पर चश्मा बदल रही थी बार बार। तो ये चीज देखकर और बाद में उन्हें कौतूहल हुआ कि भाई ये कैसे हो रहा है, कैसे बदल रहा है, तो वो भी वो शांत करते हैं बाद में। अब इसमें प्रश्न है, पहला प्रश्न, जीप कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई, अर्थात जीप कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई, इस वक्तव्य का मतलब क्या है? क्या है? जीप कस्बे में बिना रुके आगे बढ़ गई, जीप कस्बे में रुक कर आगे बढ़ी, जीप कस्बे में रुक गई, जीप कस्बे में नहीं गई। तो कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई का तात्पर्य है जीप कस्बे में बिना रुके आगे बढ़ गई, यानी कि वो वहां रुकी नहीं और आगे चली गई। नेक्स्ट है, हालदार साहब किसके विषय में सोचते रहे? किसके बारे में? नेताजी के बारे में, मूर्ति के बारे में, चौराहे के बारे में या कस्बे के बारे में? किसके बारे में सोच रहे थे? वो सोच रहे थे मूर्ति के बारे में, क्योंकि मूर्ति पे ही तो चश्मा अलग लगा था, वही चीज के बारे में वो सोचते रहे। प्रश्न संख्या तीन है, वरना तो देशभक्ति भी आजकल मजाक की चीज होती जा रही है, से आश्रय है। अब इस पंक्ति से हमारे लेखक कहना क्या चाहते हैं, यानी कि स्वयं प्रकाश जी क्या कहना चाह रहे हैं, इससे क्या मतलब है? देखिए क्या है, आजकल देशभक्त होना संभव नहीं है। दूसरा है, आजकल देशभक्त होना हास्यास्पद हो गया है, यानी मजाक, हाँ मजाक वाली बात हो गई है। आजकल सभी देशभक्त हो गए हैं। दूसरा है, आजकल देशभक्ति की प्रासंगिकता नहीं रही है। तो इसके इसके पीछे वो क्या कहना चाह रहे हैं, वो है आजकल देशभक्त अगर कोई है तो उसका मजाक उड़ाया जाता है, यानी कि वो हास्यप्रद व्यक्ति होता है। हम बोलेंगे नहीं भाई हमारा देश है, हम इसको गंदा नहीं करेंगे, जगह नहीं, तो आप पर चार लोग हंसेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, वो मजाक का करना, अगर आप अपनी देशभक्ति दिखाते हैं तो आप चार लोगों के बीच हंसी का पात्र बन जाएंगे। प्रश्न संख्या चार है, दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ति में क्या अंतर दिखाई दिया? अब दूसरी बार जब वो गुजरे थे तो उन्हें मूर्ति में क्या फर्क दिखाई दिया? मूर्ति पर कोई चश्मा नहीं था, मूर्ति पर पुराना चश्मा था, मूर्ति पर एक नया चश्मा था, मूर्ति क्षतिग्रस्त थी। भाई पहले चश्मा क्या था, मोटे फ्रेम वाला चौकोर चश्मा था, जब दोबारा आए तो पतले तार वाला गोल चश्मा था। तो यानी कि फर्क क्या था, मूर्ति पर एक नया चश्मा था, यानी कि चश्मे का बदलाव हुआ था। प्रश्न संख्या पांच है, नेताजी का चश्मा पाठ। अब ये पाठ किस फीलिंग के साथ है आपको ये बताना है। देखिए क्या है, देशभक्ति के भाव पर व्यंग करता है, जो आपकी देशभक्ति की भावना है उस पर व्यंग कर रहा है। देशभक्ति की प्रासंगिकता पर सवाल उठाता है, यानी कि क्या देशभक्ति एक्चुअल में होती है या नहीं होती है, आप फॉलो करते हैं कि नहीं करते, इस बात पर वो सवाल उठा रहा है। दूसरा है, देशभक्ति के महत्व को स्थापित करता है। चौथा है, देशभक्ति के प्रति उम्मीद जगाता है। तो ये जो नेताजी का चश्मा पाठ है वो है देशभक्ति के प्रति उम्मीद जगाता है, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, मूर्ति बना तो दी गई मगर उस देश जो हमारा जो स्वतंत्रता संग्रामी थे नेताजी, उनकी मूर्ति पर चश्मा नहीं था। तो अब किसी देशभक्त व्यक्ति ने ही उस पर चश्मा लगा दिया, अब वो चश्मा बदलता रहा। फिर एंड में क्या हुआ था, एंड में जब वो मर जाता है कैप्टन तो उसके बाद बच्चे सरकंडे का चश्मा लगा देते हैं। तो ये पूरा पाठ हमें कहीं दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके अंदर देशभक्ति जिंदा है, यानी कि हमारे अंदर देशभक्ति को लेकर उम्मीद जगाता है। तो सही ऑप्शन हमारा है देशभक्ति के प्रति उम्मीद जगाता है। अब हमारे सामने आया प्रश्न संख्या आठ, क्या है, क्षितिज के गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित दो बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनिए। अब प्रश्न संख्या आठ में क्या होगा, हमारे जितने भी गद्य पाठ हैं, यानी कि छह गद्य पाठ दिए गए ना, इन छहों पाठों में से आपसे कोई दो बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, इन्हें हमें करना है। क्या है, बालगोबिन भगत के जीवन से हमें क्या प्रेरणा मिलती है। तो ये दो प्रश्न पूछे जाएंगे, कितने हैं ये, टू मार्क्स के दिए हैं, वन मार्क्स ईच। तो पहला प्रश्न है, बालगोबिन भगत के जीवन से हमें क्या प्रेरणा मिलती है। बाल बालगोबिन भगत पाठ से लिया गया है। अब यहाँ पर ऑप्शन दिए, आडंबर से दूर रहकर ईश्वर भक्ति करने की प्रेरणा मिलती है, कृषि आधारित जीवन व्यतीत करने की प्रेरणा मिलती है, सामाजिक रूढ़ियों का समर्थन करने की प्रेरणा मिलती है, पूजा पाठ और यज्ञ आदि करने की प्रेरणा मिलती है। तो बालगोबिन भगत क्या थे, वो समाज में जो चीज़ें चल रही थी वो सारी चीज़ों का वो बिल्कुल भी खंडन करते थे, यानी कि वो जो है दिखावा नहीं करते थे और ईश्वर की भक्ति करते थे। तो यानी कि आडंबर से दूर, आडंबर मतलब क्या होता है, जो दिखावा होता है, जैसे हम पूजा करते हैं तो माला फेरते रहें, अगरबत्ती करते रहें, श्रद्धा कहाँ होनी चाहिए, मन में होनी है। यानी कि हमको दिखावा नहीं करते हुए ईश्वर भक्ति करनी चाहिए, जैसा कि बालगोबिन भगत करते थे।
दूसरा प्रश्न है, अमीरुद्दीन को रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर वाला रास्ता क्यों पसंद था? यानी कि अमीरुद्दीन क्यों जब जाया करते थे बालाजी के मंदिर में तो वही रास्ता क्यों अपनाते थे जहां रसूलन बाई और बतूलन बाई गाना गाया करती थी, वो रास्ता उनको क्यों अच्छा लगता था? देखिए कारण यहाँ है, संगीत के प्रति असीम रुचि के कारण, संगीत के प्रति अरुचि के कारण वह रास्ता छोटा रास्ता था, वह रास्ता साफ सुथरा रास्ता था। कारण क्या था भाई, अमीरुद्दीन को ही संगीत बहुत पसंद था और रसूलन बाई बतूलन बाई उनकी प्रेरणा का बहुत बड़ा स्रोत रही, उनके अंदर उनको सुन के ही जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट जागा, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन क्या है, उन्हें बहुत ज़्यादा रुचि थी, अमीरुद्दीन को संगीत के प्रति रुचि थी, इसी कारण से वो रसूलन बाई और बतूलन बाई के घर वाला रास्ता ही चुनते थे ए बालाजी के मंदिर जाने के लिए। अब आ गए हम प्रश्न संख्या नौ पर। प्रश्न संख्या नौ में हमारी क्षितिज बुक का जो काव्य खंड है उस पर से हमारे सामने क्या लिया गया है, एक काव्यांश लिया जाएगा, उसे हमें पढ़ना है और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर हमको देने हैं। तो देखिए क्या है यहाँ पर, निम्नलिखित पठित पद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। अब इस पर हमारे सामने जो काव्यांश आया है इस पर पांच प्रश्न पूछे गए हैं और पांचों ही हमें करने हैं, ये रहेगा फाइव मार्क्स का। क्या दिया है, बिहरसी लखन बोले मृदुबानी, अहो मुनि सी महाभट मानी, पुनि पुनि मोही दिखावे कुठारा, चाहत उड़ान फूकी पहारू, इहाँ कुंभा बतिया कोहु नाही, जे तर्जनी देखी हरि नाही, देखी कुठार सरासर बाना, मैं कछु कहाँ सहित अभिमाना, भृगुसुत समझे जनेऊ विलोकी, जो कुछ कहूँ सह रिस रोकी, सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इहे पर ना सुराई, बधे पाप अपकीर्ति हारे, मारू पा पारे तुम्हारे। तो अब यहाँ पर ये क्या है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ से लिया गया है कि जब लक्ष्मण जी परशुराम जी की बात का जवाब दे रहे होते हैं, क्योंकि परशुराम जी बहुत गुस्सा हैं, अपने कुठार उठा उठा के बार बार लक्ष्मण जी को चेतावनी दे रहे होते हैं। वो क्या बोलते हैं कि हनुमान जी जो हैं वो हंसते हुए बड़ी ही नम्र स्वभाव से मृदुभाणी में बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अहो मुनि से महाभटमानी, हम मानते हैं कि आप बहुत ही बड़े मुनि हैं। पुनि पुनि मोहि दिखाएं कुठार, आप बार बार मुझे हैं कुठार दिखा रहे हैं। चाहत उड़ान फूंक पहाड़, आप यहाँ पर बार बार कुठार दिखाकर फूंक से पहाड़ को उड़ाना चाहते हैं। यहाँ कुंभाबतियां कोहू नाही, कुंभाबतिया जो है ना एक ऐसा आ, क्या कहते हैं पेड़ होता है जिसको छुओ तो वो तुरंत ही सिकुड़ जाता है।
ते तर्जनी देख ही डर जाए, यहाँ पर कोई भी इतना कमजोर नहीं है जो आपकी तर्जनी यानी कि छोटी उंगली देखकर भी डर जाए। यहाँ पर वो अपनी वीरता का बखान कर रहे हैं कि यहाँ पर माने कि आप बहुत बड़े जो है परम वीर हैं और आप अपनी वीरता दिखाने के लिए बार बार मुझे अपना कुठार दिखा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी कोई ऐसा नहीं है, यहाँ पर कोई कमजोर नहीं है जो आपकी तर्जनी उंगली देखकर डर जाएगा। देख कुठार सरासर बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। आप जो है बार बार कुठार दिखाकर जो है मुझे डराने की कोशिश कर रहे हैं और अपने अभिमान को प्रकट कर रहे हैं। भृगुसुत समुझे जनेऊ विलोकी, मैं आपको भृगुवंश और जनेऊधारी समझ रहा हूं। जो कुछ कहत सहरे सिर रोकी, और आप जो कुछ भी कह रहे हैं उसको जो है मैं नत नमन जो है सिर झुकाकर स्वीकार कर रहा हूं। सुर महेसुर हरि, ऐसा क्यों मैं कर रहा हूं, अब मैं सर झुकाकर उसे क्यों कर रहा हूं, मैं क्यों इसका विद्रोह नहीं कर रहा हूं, क्यों? सुर यानी कि देवता, महिसुर यानी कि जो ब्राह्मण, हरिजन, अरु, गाई, इन सभी गा, गायों को और जो आ, क्या कहते हैं निर्धन व्यक्ति होते हैं, जो असहाय होते हैं, उन पर जो है हमरे कुल इन पर ना सुराई, इन लोगों, इन सभी लोगों पर हमारे जो हमारा जो वंश है वो इन सभी को कभी भी जो है हाथ नहीं लगाता, मतलब इनका इनके ऊपर कभी भी अत्याचार नहीं करता है। बधे पाप अपकीर्ति, यानी कि हम अगर इनको मारेंगे तो हमारे ऊपर पाप पड़ेगा और हमारी अपकीर्ति चारों तरफ होगी। मारूं पाप पड़े तुम्हारे, अगर ये लोग मुझे मारेंगे भी तो भी हम इनके पांव ही पड़ेंगे, यानी कि ये हमारे जो वंश है, हमारा जो खानदान है, उसमें इन पर कभी भी अत्याचार नहीं किया जाता। और मगर अगर मान लो ये हम पर भी मारते हैं, जैसे कि परशुराम जी ब्राह्मण है, वो आप हम मारेंगे तो भी हम क्या करेंगे, हम आपको नहीं मार सकते क्योंकि हमारे खानदान में ऐसा नहीं किया जाता है। अब इस पर पहला प्रश्न है, देखिए क्या है, परशुराम बार बार परशुराम बार बार अपना कुठार किसी और क्यों दिखा रहे हैं, किसको दिखा रहे हैं, लक्ष्मण जी को दिखा रहे हैं। तो क्या है, राम को भयभीत करने के लिए दिखा रहे हैं, लक्ष्मण को भयभीत करने के लिए दिखा रहे हैं, विश्वामित्र को भयभीत करने के लिए दिखा रहे हैं, महाराज जनक को भयभीत करने के लिए दिखा रहे हैं। तो वो बार बार किसको दिखा रहे हैं, वो दिखा रहे हैं लक्ष्मण को भयभीत करने के लिए, डराने के लिए, क्योंकि बार बार लक्ष्मण के साथ ही उनका संवाद हो रहा है, तो अपना कुठार दिखाकर उसको डरा रहे हैं कि तुम शांत हो जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा, तुम डर नहीं रहे हो। प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित पंक्तियों में से किस पंक्ति से लक्ष्मण की शक्तिशाली होने का पता चलता है। अब यहाँ पर जो अभी हमने काव्यांश पढ़ा है ना, उसकी चार पंक्तियां यहाँ हैं। अब उसमें से वो पंक्ति ढूंढनी है जिससे आपको पता चलता है कि ये पंक्ति लक्ष्मण जी की वीरता को प्रदर्शित कर रही है। पहली पंक्ति है, बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनुसी महाभटमानी। दूसरा है, पुनि पुनि मोहि दिखावे कुठारू, चाहत उड़ान फूंक पहारू।
तीसरी है, देख कुठार सरासर बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। चौथा है, यहाँ कुंभा बतिया कोहु नाही, जे तर्जनी देखी मरी जाही। तो यहाँ पर किससे हो रहा है, ये लास्ट वाली पंक्ति, यहाँ कुंभा बतना कोई, यानी यानी कि यहाँ पर कुंभा बतिया जैसा कोई कमजोर नहीं है जो तर्जनी उंगली देखकर ही मर जाएगा, यानी कि वो अपने बारे में बता रहे कि मैं यहाँ पर वीर हूँ। तो इसलिए यहाँ पर लास्ट पंक्ति जो है वो लक्ष्मण जी की वीरता को दर्शाती है। नंबर थ्री है, रघुकुल में किन किन के प्रति अपनी वीरता का प्रदर्शन नहीं किया जाता है? कौन कौन है? देवता, पहला ऑप्शन है देवता, ब्राह्मण, ईश्वर भक्त और गाय पर। दूसरा है स्त्रियां, बच्चों, ईश्वर भक्त और गाय पर। तीसरा है देवता, राजा, वीर योद्धा और स्त्रियों पर। चौथा है स्त्रियों, बच्चों, राजा और गाय पर। तो अगर हम काव्यांश के अकॉर्डिंग जाएं तो यहाँ पहला ऑप्शन है देवता, ब्राह्मण, ईश्वर भक्त और गाय पर रघुकुल में वीरता नहीं दिखाई जाती है। प्रश्न संख्या चार है, बिहसी लखन बोले मृदुबानी, अहो मुनीसु महाभटमानी। यह कथन डैश का उदाहरण है। अब किस चीज का उदाहरण है? व्यंग का, हास्य का, क्रोध का या वैराग्य का। यहाँ पर आपसे रस पूछा जा रहा है, तो आप देखेंगे बिहसी लखन बोले मृदुबानी, अहो मुनि सी महाभटमानी। तो यहाँ पर लक्ष्मण जी क्या कर रहे हैं? व्यंग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? व्यंग कर रहे हैं। तो सही ऑप्शन है ये व्यंग का उदाहरण है। अब आ गए नंबर फाइव पे, उपर्युक्त पद्यांश में लक्ष्मण के चरित्र की कौन सी विशेषता उजागर होती है? ये जो पद्यांश हमने पढ़ा है इसमें लक्ष्मण जी की क्या विशेषता आ रही है? वीरता, धैर्य, शिष्टता या विनम्रता। तो क्या उजागर हुआ? वो है उनकी वीरता उजागर हो रही है। तो इस तरीके से पद्यांश खत्म हुआ। अब आ गए हम प्रश्न संख्या दस, यानी कि हमारे खंड का का जो हमारा आखिरी प्रश्न है जो ऑब्जेक्टिव का, उस पे आ गए। यहाँ पर क्या पूछा गया है? पाठ्य पुस्तक में निर्धारित कविताओं के आधार पर निम्नलिखित दो प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। अब यहाँ पर क्या है, हमारी जो बुक है क्षितिज भाग दो, उसकी जो काव्य खंड है ना, उस काव्य खंड से जितने भी संपूर्ण पाठ हैं उसमें से दो प्रश्न यहाँ रखे गए हैं, दोनों ही प्रश्न हमें करने हैं और ये हमारा रहेगा टू मार्क्स है, यानी कि वन मार्क्स ईच का। पहला है, दंतुरित मुस्कान कविता में कवि को शिशु का धूल दूषित शरीर प्रतीत होता है। दंतुरित मुस्कान में क्या है, उसका जो धूल दूषित यानी कि धूल से सना हुआ जो शरीर है वो कवि को किस प्रकार लग रहा है? स्नान करवाने योग्य, वस्त्र आभूषण से सजाने योग्य, खिले हुए सुंदर कमल के समान या मिट्टी से सने हुए पौधे के समान। तो उन्होंने क्या बोला था, जैसे खिल रहा हो जलजात, है ना, तो यानी कि उन्होंने कैसे बताया है, कमल के समान, खिले हुए कमल के समान सुंदर बताया है।
प्रश्न संख्या दो है, संगतकार पाठ के अनुसार संगतकार की मुख्य विशेषता क्या होती है, उसकी क्या क्वालिटी होती है? उसकी मानवीयता, उसकी कलात्मक श्रेष्ठता, उसकी प्रतिभा प्रदर्शन की आकांक्षा, उसकी आत्ममधुरता। तो उसकी सबसे बड़ी जो विशेषता होती है वो है उसकी मानवीयता। मानवीयता क्या है? वो अच्छा गा सकता है, मुख्य गायक से भी अच्छा गा सकता है, लेकिन वो हमेशा अपनी आवाज़ को दबा कर रखता है, वो कभी भी मुख्य गायक की आवाज़ से ऊपर नहीं जाने देता। ये उसकी मानवीयता ही मानी जाएगी। तो इस प्रश्न के साथ हमारा खंड का खत्म हो गया। अब हम आ जाते हैं खंड खा पे। अब खंड खा हमारा पूरा वर्णनात्मक है, जितने प्रश्न पूछे जाएंगे उन्हें आपको डिटेल में आंसर देना है। अब चूंकि ये सीबीएसई का सैंपल पेपर है, इसमें आपको पैटर्न और मार्किंग स्कीम दोनों ही बताई जा रही है, तो यहाँ पर आपको आंसर डिटेल में नहीं मिलेंगे। आप किन किन पॉइंट्स पे इसको एक्सप्लेन कर सकते हो ये हम आपको यहाँ बताएंगे। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या ग्यारह है, क्या गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग पच्चीस से तीस शब्दों में आपको देने हैं। अब यहाँ पर क्या दिया है आपके पास, यहाँ पर क्या दिया है, जो हमारी बुक है क्षितिज, उसके जो गद्य सेक्शन है ना, उसमें से आपको चार प्रश्नों में से तीन प्रश्न, यहाँ चार प्रश्न पूछे गए हैं, आपको सिर्फ तीन प्रश्न करने हैं जिनके उत्तर आपको पच्चीस से तीस शब्दों में, याद रखिएगा शब्द लिमिट twenty five to thirty words, यानी कि twenty five to thirty words ही होने चाहिए। चार में से तीन के उत्तर देने हैं। तो अब यहाँ पर एक जो है ना हमारा टू मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, एक एक क्वेश्चन के लिए कितने मार्क्स मिलेंगे, टू मार्क्स, तो तीन किए तो कितने हो गए, सिक्स मार्क्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा हो गया सिक्स मार्क्स का। पहला प्रश्न आ रहा है हमारे पास में, क्या आपको नवाब साहब का व्यवहार सामान्य लगा, क्यों, युक्तियुक्त उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर ये चैप्टर कौन सा है, लखनवी अंदाज से लिया गया प्रश्न ये। तो लखनवी अंदाज में आपसे पूछा गया है कि आपको नवाब साहब का बिहेवियर कैसा लगा, क्या ये सही है? आपको युक्ति युक्त उत्तर देना मतलब आपको तर्क देना पड़ेगा कि आपको अगर सही लगा तो क्यों लगा और अगर गलत लगा तो क्यों लगा। तो यहाँ पर आपको जो ये आंसर लिखना है वो तीन पॉइंट्स भी लिखोगे पहले, मतलब तीन चीज़ों के से एक्सप्लेन करोगे। सबसे पहले बताओगे आपको उनका व्यवहार कैसा लगा, उनका व्यवहार मुझे सामान्य नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? नवाब साहब द्वारा लेखक की उपेक्षा मुझे क्यों नहीं लगा? क्योंकि जब हमसे कोई व्यक्ति मिलता है तो हम बड़े हंस के स्माइल करके अच्छे से बात करते हैं, लेकिन नवाब साहब ने उनकी उपेक्षा कर दी थी लेखक की, इसलिए नहीं अच्छा लगा। दूसरा, खीरा छीलने, काटने और नमक बुरकने आदि प्रक्रिया के कारण। अब यहाँ पर आप जो है ना ये सारी प्रक्रिया करते हो, मतलब खीरा छील रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, और उसको करने के बाद क्या कर रहे हो, उसे खा नहीं रहे हो, फेंक दे रहे हो। तो ये क्या है, वो उनके सामंती व्यवहार को दिखा रहा है, इसलिए हमें नवाब साहब का बिहेवियर अच्छा नहीं लगा। तो इसे आप पूरी इसी तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। तो ये तीन चीज़ें आपको लिखते हुए पूरे डिटेल में आंसर देना है ट्वेंटी फाइव टू थर्टी वर्ड्स के अंदर, ठीक है।
अब नंबर टू क्वेश्चन है, चार में से हमारा दूसरा क्वेश्चन है। महानगरों की फ्लैट कल्चर लेखिका मनु भंडारी के पड़ोस कल्चर में क्या अंतर दिखाई देता है, विचार करते हुए लिखिए। अब यहाँ पर उन्होंने क्या बताया, महानगरों का जो फ्लैट कल्चर है, आपको पता है फ्लैट्स में रहने वाला आजकल कल्चर बहुत डेवलप हो चुका है। लेखिका मनु भंडारी के पड़ोस कल्चर में क्या अंतर दिखाई देता है, विचार करते हुए। अब इन्हें आप तीन चीज़ों में देखेंगे, उत्तर देंगे। कैसा है, फ्लैट कल्चर में अकेलापन होता है, परस्पर अलगाव होता है और कृत्रिम जीवन होता है। अब क्या होता है, फ्लैट कल्चर में क्या होता है, हमारे पड़ोस में कौन रह रहा है हमको नहीं पता होता, हमारे उनके सुख दुख इन सब चीज़ों को कुछ नहीं होता, और ये कल्चर बनावटी होता है, क्योंकि अगर हम उनसे टकरा भी जाएं तो एक बनावटी मुस्कान होगी, बनावटी नेचर होगा, एक नेचुरल चीज़ नहीं आती। तो सबसे पहले आप क्या बताओगे कि फ्लैट कल्चर क्या होता है, ये चीज़ आपने बताई। फिर आप लेखिका मनु भंडारी के पड़ोस कल्चर को बताओगे। लेखिका मनु भंडारी के पड़ोस कल्चर में पारस्परिक सद्भाव, पारंपरिक पारिवारिक संबंध और सहज जीवन है। अब उसमें क्या था, उनके लिए पड़ोस उनके घर जैसा ही था। वो अगर घर में नहीं होती थी, पड़ोस में किसी के घर में, जैसे पिताजी की डांट से वो पड़ोस में जाकर बैठ गई थी, उनकी कहानी के बहुत सारे कैरेक्टर उनके पड़ोस के आसपास के ही होते थे। तो ये सारी चीज़ें बताई। इनमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा लगाव होता है, एक दूसरे से अपनापन होता है। तो ये सारा डिफरें डिफ्रेंशिएट आप करोगे इन दो पॉइंट से। पहले पड़ोस कल्चर बताओगे, सॉरी फ्लैट कल्चर बताओगे, फिर लेखिका लेखिका मनु भंडारी के पड़ोस कल्चर को जो है आप डिफाइन करके इसके अंदर को व्यक्त कर दोगे। तीसरा प्रश्न है, मंगल ध्वनि का क्या अभिप्राय है? बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया है, स्पष्ट कीजिए। मंगल ध्वनि से क्या मतलब होता है? शुभ अवसरों पर बसा, बजाए जाने वाला धुन, ठीक है। अब ये क्या होता है, शहनाई हमेशा शुभ अवसरों पर बजाई जाती है, है ना। बिस्मिल्लाह खान जी शहनाई वादक थे, तो इसीलिए वो मंगल मंगल ध्वनि के जो हैं नायक कहनाई कहलाते हैं। शहनाई शुभ मंगल का वातावरण का सृजन करने वाला वाद्य है, तो इसी से जो ध्वनि निकलती है वो क्या होती है, मंगल ध्वनि होती है। फिर दूसरे में आप उसके आगे बढ़ोगे, बिस्मिल्लाह खां सर्वश्रेष्ठ शहनाई वादक थे। अभी तक सर्वश्रेष्ठ शहनाई वादक जो हुए वो कौन है, बिस्मिल्लाह खां ही हैं। फिर आते हैं शहनाई बनारस और बाबा विश्वनाथ के प्रति अटूट आस्था थी। अब क्यों था उनका, जो बिस्मिल्लाह खां थे वो शहनाई के प्रति, बाबा विश्वनाथ के प्रति, भोले बनारस में भोलेनाथ हैं, और जो है बनारस के प्रति, इन इन सभी के साथ अटूट व्यवहार, अटूट बंधन था हमारे बिस्मिल्लाह खां को। ये चीज उनकी शहनाई में निकल कर आती थी। निरंतर रियाज सहज और दिखावे से दूर थे, वो हमेशा रियाज करते रहते थे। ये नहीं कि भाई मैं इतना फेमस हूँ, इतना अच्छी मैं बजाता हूँ तो मैं रियाज नहीं करूँगा, मैं प्रैक्टिस नहीं करूँगा। वो हमेशा प्रैक्टिस करते थे, इसके कारण उनकी शहनाई में इतनी मधुरता थी। तो इस तरीके से आप इस प्रश्न को भी पूरा डिटेल में लिखेंगे। चौथा प्रश्न है हमारे सामने, सच्चे अर्थों में संस्कृत व्यक्ति किसे कहा जाता है? संस्कृति पाठ के आधार पर तर्क दीजिए। संस्कृत व्यक्ति कौन होता है जो आपको बताना है, और संस्कृति पाठ के तुम बताना है। अपनी बुद्धि तथा योग्यता के बल पर कुछ नया करने की क्षमता को संस्कृत व्यक्ति कहता है। जैसे कि यहाँ पर बताया क्या गया, जो लोग नया आविष्कार करते हैं वो क्या होते हैं, संस्कृत व्यक्ति कहलाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बल पर किसी नई चीज का निर्माण किया है, तो वो होते हैं संस्कृत व्यक्ति। न्यूटन जैसे वैज्ञानिकों का उदाहरण आप देंगे। यहाँ पर बहुत सारे आप वैज्ञानिकों के उदाहरण दे सकते हैं, आइंस्टाइन है, न्यूटन है, आपके कहते हैं अब्दुल कलाम हैं, बहुत सारे जिन्होंने नई नई चीज़ों के बारे में, सी वी रमन रमन है, इन सभी के बारे में आप यहाँ उदाहरण प्रस्तुत कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आप बताएंगे कि पहले संस्कृत व्यक्ति कौन होता है और फिर कुछ उदाहरणों के साथ प्रस्तुत कर देंगे। तो चलिए ये चारों प्रश्न हो गए। अब आ गए प्रश्न संख्या बारह पे। निर्धारित कविताओं के आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर 25 से 30 शब्दों में दीजिए। अब हमारी बुक जो क्षितिज है ना, उसके काव्य खंड से आपके सामने चार प्रश्न रखे गए हैं, जिनमें से आपको सिर्फ तीन प्रश्न करने हैं, जिनका उत्तर आपको देना है 25 से 30 शब्दों में। एक प्रश्न हमारा रहेगा टू मार्क्स का, तो तीन प्रश्न कितने हो गए, सिक्स मार्क्स के। ठीक है, जैसे अभी गद्य खंड के थे वैसे ही हमारे काव्य खंड के आए, तीन प्रश्न हमारे छह मार्क्स के हो जाएंगे। पहला प्रश्न है, गोपियों ने कृष्ण के प्रति अपने एकनिष्ठ प्रेम को किन उदाहरणों के द्वारा स्पष्ट किया है? उन्होंने कौन कौन से उदाहरण दिए? हारिल पक्षी, हारिल लकड़ी और हारिल पक्षी का दिया, उन्होंने चींटी गुड़ का दिया, बहुत सारे उदाहरण दिए थे ना, वो आपको यहाँ पर उदाहरण देने हैं। इस आंसर को आप पॉइंट्स में भी दे सकते हो। स्वयं को हारिल पक्षी व श्री कृष्ण को लकड़ी की भांति बताया। हारिल पक्षी की भांति ही वे श्री कृष्ण के प्रति संपूर्ण समर्पण रखती हैं। तो क्या है, जिस तरीके से हारिल पक्षी जो होता है वो अपने जीवन के सहारे को सिर्फ एक लकड़ी के सहारे कहता है, ये मेरी जिंदगी है, उसको पकड़े रहता है। उसी तरह गोपियों ने बोला कि हम क्या है, हम हारिल पक्षी हैं और श्री कृष्ण हमारे लिए वो लकड़ी है, क्योंकि वो ही हमारे लिए संपूर्ण जीवन का एक सहारा है। वो नहीं होंगे तो हम भी नहीं होंगे। ये एक उदाहरण दिया। दूसरा क्या था, श्री कृष्ण को कभी अपने आप से अलग नहीं होने देना चाहती हैं। दूसरा उदाहरण उन्होंने गुड़ और चींटी का दिया, उसे आप दे सकते हो। तो इस तरीके से कई उदाहरण यहाँ प्रस्तुत कर सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, साहस और शक्ति के साथ विनम्रता हो तो बेहतर है। इस कथन पर राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। आप देखिए क्या, लक्ष्मण जी के अंदर साहस और शक्ति दोनों थी, ठीक है, यही चीज परशुराम जी के पास भी थी, साहस भी थी, शक्ति भी थी, मगर उनके पास विनम्रता नहीं थी, ठीक है ना। तो अगर आपके पास साहस है और शक्ति है, अगर उसके साथ विनम्रता भी हो तो आप एक सर्वश्रेष्ठ बेहतर व्यक्ति हो सकते हो। तो इसमें आपको कैसे स्पष्ट करना, स्पष्ट करना है, जो लक्ष्मण जी और परशुराम दोनों के आधार पर। देखिए क्या है, वह किसी स्थिति में हार नहीं मानेगा, मतलब अगर उसके पास विनम्रता है तो वो कभी भी हार नहीं मानेगा। दूसरों को आदर करना सिखाती है, साहस भी है, शक्ति भी है, लेकिन साथ में विनम्रता है, तो हमारे हमको ये शिष्टाचार देती है कि हमेशा अपने बड़ों का आदर करो, जैसा कि लक्ष्मण जी को सीखना चाहिए। उनके पास साहस है, शक्ति है, लेकिन वो परशुराम जी की उतना आदर नहीं कर रहे हैं, उनके साथ बदज़बानी कर रहे हैं, इसलिए उनके साथ विनम्रता होनी चाहिए। विनम्र व्यक्ति विपरीत परिस्थितियों को आसानी से संभाल पाता है और पाठ में आए राम और लक्ष्मण के व्यक्तित्व के उदाहरण से स्पष्ट होता है। विनम्र व्यक्ति क्या होगा, जैसी भी सिचुएशन हो उनको वो संभाल लेगा, क्योंकि क्रोधी व्यक्ति क्या होता है ना, अगर वो क्रोधी है, उसके पास साहस है, सब कुछ है, तो वो हमेशा परिस्थिति को कॉम्प्लिकेटेड ही बनाएगा। लेकिन अगर विनम्र है तो वो क्या करेगा, वो हमेशा परिस्थिति को अच्छा करेगा, मतलब उसका सोल्यूशन निकाल लेगा। प्रश्न संख्या तीन है, आत्मकथा सुनाने के संदर्भ में अभी समय भी नहीं, कवि ऐसा क्यों कहता है? क्योंकि उनके जीवन में कुछ ऐसा घटा नहीं है जिसे वो सुनाएं, ठीक है, जिससे लोग प्रेरणा प्राप्त कर सकें, इसलिए उन्होंने ऐसी चीज कही है। कभी अपने मन में दबे कष्टों को याद करके दुखी नहीं होना चाहता। उन्होंने बोला अभी मतलब मेरे साथ जो कुछ हुआ है वो मेरे जीवन में हमेशा क्या है, दुखी ऐसा है जो अच्छा नहीं है, तो मैं बताना नहीं, अगर मैं उनको बताऊंगा तो मैं सबसे पहले खुद दुखी होऊंगा, इसलिए नहीं बताना चाहता हूँ। उनका जीवन संघर्षों से भरा है, मतलब उनके जीवन में ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई है जो दूसरों को बताने लायक हो, पूरे उसमें संघर्ष ही संघर्ष रहे। कभी अपने अभावग्रस्त जीवन के दुखों को दुख तक सीमित, खुद तक सीमित रखना चाहता है। अब उसके जो दुख है वो दूसरों को बताकर हास्य का पात्र नहीं बनना चाहता, और ना ही उसके जीवन में ऐसा घटा कि जिससे लोग दूसरे प्रेरणा ले सकें। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको वो इसीलिए वो बोल रहा है कि अभी समय नहीं है, अर्थात उसके जीवन में ऐसा कुछ नहीं है जो वो दूसरों को बताना चाहता हो। प्रश्न संख्या चार है, फसल हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा है, किस प्रकार है, विचार कीजिए। अब किसान की जो फसल होती है वो उसके मेहनत का फल होता है, ठीक है, वो अपने हाथों से मेहनत करता है, परिश्रम, भाई हल चलाता है, बीज बोता है, फिर उनमें सिंचाई करता है, फिर उनकी देखभाल करता है, फिर कटाई करता है, छांटता है। ये सभी कौन करता है? किसान करता है, उसके हाथों द्वारा संपन्न होता है। तो हाथों की महिमा का तात्पर्य क्या हुआ? किसान के परिश्रमी होने के बारे में बता रहा है। तो देखिए, किसानों द्वारा निरंतर परिश्रम और देखभाल के फलस्वरूप फसलों का लहलहाना। तो आप यहाँ पर किसान किस तरीके से परिश्रम करते हैं, अपने हाथ, उनके, उनके हाथों द्वारा किस तरह परिश्रम किया जाता है, इसे यहाँ पर आप डिटेल में समझाएंगे, ठीक।
अब हम आ गए प्रश्न संख्या तेरह पे। यहाँ क्या पूछा गया है, पूरक पाठ्य पुस्तक के पाठों के आधार पर निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 50 से 60 शब्दों में दीजिए। हमारी जो हिंदी की पूरक पुस्तिका है कृतिका भाग दो, उसके जो पाठ हैं उन पाठों में से आपके सामने तीन प्रश्न रखे गए हैं, आपको दो प्रश्न करने हैं, 50 से 60 शब्दों में इसका उत्तर आपको देना है। हम्म अब ये एक प्रश्न रहेगा हमारा फोर मार्क्स का, दो करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा आठ मार्क्स का। अच्छा, यहाँ पर नीचे आप जो देख रहे हो ना इस तरह एक पॉइंट्स में, ऐसे आपको उत्तर नहीं देना, आपको पूरा पैराग्राफ बना के उत्तर देना। मगर उन पैराग्राफ्स को आप किन किन बेसिस पर डिटेल में दे सकते हो, ये बेसिस आपको यहाँ समझाए गए। सीबीएसई आपको सिर्फ बता रहा है कि आपको ऐसे ऐसे काम करना है, ये नहीं कि आप भी ऐसे पॉइंट्स में उत्तर दे दो, आपको ये नहीं करना है, आपको पूरा डिटेल में आंसर देना है। ये सिर्फ सीबीएसई द्वारा आपको समझाया गया है कि किसी भी क्वेश्चन का आंसर आप किस किस बेसिस पे लिखोगे जो आपको सही उत्तर मिलेगा, ठीक है ना। तो अब इसमें जो हमारा पहला प्रश्न है, तीन प्रश्न पूछे गए हैं ना, दो के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, माता का प्रेम पिता के प्रेम की अपेक्षा अधिक गहन होता है, माता के अंचल पाठ के आधार पर बताइए। अब यहाँ पर क्या है, भोलानाथ के आधार पर हमने देखा ना कि भोलानाथ किस तरीके से अपने पूरे दिन की दिनचर्या हमेशा अपने पिता के साथ करता था, मगर जब उसके ऊपर दुख आई, तकलीफ आई, तो वो सबसे पहले कहाँ गया, अपनी माँ के पास गया गया ना। तो माँ के जो प्रेम होता है वो निश्चल होता है और उसमें हमको जो है बहुत सुरक्षा प्राप्त होती है। माता से बच्चे का ममतत्व का रिश्ता होता है। दूसरा, भोलानाथ का अपना पिता से अपार स्नेह के बावजूद विपदा आने पर अपनी माँ की गोद में जाकर छिपता है। माँ के आंचल में बच्चा स्वयं को सुरक्षित महसूस करता है। तो अब आपको ये तीन पॉइंट में बताना है कि बच्चे का रिश्ता हमेशा माँ का बच्चे के साथ ममतत्व का रिश्ता रहता है, उसमें कोई भी स्वार्थ नहीं होता, कुछ नहीं होता, सिर्फ क्या है, ममता है, प्यार है, बस इतना होता है। फिर आप उदाहरण दोगे किस तरीके से भोलानाथ पूरे दिन की अपनी प्रक्रिया सारी पिता के साथ करता है, लेकिन जब सांप देख लेता है बिल से निकलते हुए तो उस समय गिरता पड़ता सीधे अपनी माँ के पास ही पहुंचता है। क्यों? क्योंकि माता के आंचल में जो सुरक्षा हमको मिलती है, जो अपनापन मिलता है निस्वार्थ भाव से, वो हमें कहीं नहीं मिल सकता। चाहे हम पूरे संसार में किसी के साथ जितना भी समय बिता ले, लेकिन सबसे ज्यादा सुरक्षा हमें कहाँ मिलती है? अपने माँ के आंचल में। दूसरा प्रश्न है, मैं क्यों लिखता हूँ, प्रश्न के उत्तर में लेखक क्या कारण बताता है। अब क्या होता है, मैं क्यों लिखता हूँ। जब जापान हिरोशिमा में परमाणु विस्फोट हुआ तो उस समय हमारे लेखक भारत में थे। उन्होंने क्या किया, बहुत सारी चीज़ें सुनी, सब कुछ हुआ, उन्होंने लेख लिखा उस पर। लेकिन जब वो वहाँ पर गए और वहाँ पर उस परमाणु विस्फोट से जो लोग प्रताड़ित थे उनको देखा, तो हमारे लेखक अंदर तक हिल गए। अंदर तक हिल गए तो वो लिखने के लिए विवश हो गए। लेख तो लिख सकते हैं, लेकिन कविताएं हमेशा जब हम हमारे भाव बहुत ज़्यादा उत्तीर्ण हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा उग्र हो जाते हैं, हम तब लिखते हैं। तो वो अंदर से तब पूरी तरीके से हिल गए तब उन्होंने ये कविता लिखी थी। तो यहाँ पर मैं क्यों लिखता हूँ, इसके उत्तर में बोलते हैं आंतरिक दबाव के कारण। जब हम अंदर से बहुत ज़्यादा प्रेशराइज होते हैं तो लिखने का सबसे बड़ा कारण होता है। बाहरी दबाव तो होता है, आर्थिक दबाव होता है कि हाँ आपको लिखना है भाई, जो हमारे संपादक हैं वो दबाव डाल रहे हैं। तो देखिए क्या है, अपनी आंतरिक विवशता के कारण लिखते हैं, अपनी अनुभूति उसे लिखने के लिए प्रेरित करती है और स्वयं को जानने के लिए लिखते हैं। तो यानी कि हमारी अंदर की जो, हमारा जो एक्सपीरियंस होता है वो हमें प्रेशर करता है कि नहीं हम लिखें, और तभी हम विवश हो जाते हैं लिखने के लिए। तीसरा प्रश्न है, मेहनत का बादशाहों का शहर किस शहर को कहा गया है? तो किसको बोला गया था? वो गंगटोक को बोला गया था, क्योंकि वहाँ के लोगों ने अपनी मेहनत के बल पर ही अपने देश को बहुत, अपने इस राज्य को बहुत सुंदर बनाया है, क्योंकि वहाँ की परिस्थितियाँ बहुत विपरीत है, पहाड़ों पे होती है ना बहुत विपरीत, तो वहाँ पे लोग बहुत ही ज़्यादा मेहनती होते हैं, इसीलिए उन्हें मेहनत कर बादशाहों का शहर कहा गया है। तो किसको कहा गया है? गंगटोक को कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि वहाँ के लोग बहुत मेहनती होते हैं, अपनी प्रकृति और संस्कृति से प्रेम करने वाले होते हैं, अपनी प्रकृति को संभालते हुए, क्योंकि वहाँ पे जो प्राकृतिक वातावरण है वो उसको पूरा संजो के रखते हैं। कठिनाइयों और जोखिमों के बावजूद शहर को खूबसूरत बनाने के लिए परिश्रम करते हैं। तो देखिए वहाँ पर क्या है, वहाँ पर उन्होंने देखा था ना किस तरीके से महिलाएं जो है रोड रोड को चौड़ा करने का कार्य कर रहे थे, कितना जोखिम भरा काम था, लेकिन तब भी वो कर रही थी। तो वहाँ पर जोखिम है, लेकिन तब भी उन सभी परिस्थितियों में वो अपने ये शहर को सुंदर बनाने के लिए कोशिश करती रहती हैं। अब हम आ गए प्रश्न संख्या चौदह। प्रश्न संख्या चौदह, पंद्रह, हाँ, सोलह, सत्रह, ये चार प्रश्न जो हैं हमारे लेखन कार्य से संबंधित रहेंगे। तो हमारे पास अभी जो चौदहवां प्रश्न आया है क्या है देखते हैं। निम्नलिखित तीन विषयों में से किन्हीं एक विषय पर 120 शब्दों में एक अनुच्छेद लिखिए। हमारे पास सामने तीन ऑप्शन आए हैं, तीन में से हमें कोई एक अनुच्छेद करना है, ठीक है। इसमें संकेत बिंदु दिए हैं, उन्हीं के आधार पर आप लिखेंगे। तो यहाँ पर जो हमारे पास में ये अनुच्छेद हमें लिखना है, इसके लिए हमें मार्क्स मिलेंगे सिक्स, यानी कि छः नंबर का हमें एक अनुच्छेद लिखना है। आपको वर्ड लिमिट दे दी गई है, 120 वर्ड से ऊपर नहीं होना चाहिए। वर्ड लिमिट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में बहुत मायने रखती है, उन्हें आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब पहला ऑप्शन हमारे सामने है स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव, हम सभी जानते हैं चल रहा है, उस पर आपको लिखना है। अब ये क्या होता है, अमृत महोत्सव का अर्थ बताना है, ये क्या होता है आप बताओगे। फिर इस महोत्सव में होने वाले समारोह कौन-कौन से समारोह हुए हैं, दूसरा इस महोत्सव का महत्व। तो अंदर ये नहीं है <coughs> सॉरी, ये जो टॉपिक दिया गया है उसके अंदर आप ये तीन चीज़ों पर लिखें, इनको एज अ हेडिंग आप कहीं मेंशन नहीं करेंगे। हम निबंध नहीं लिख रहे हैं, हम अनुच्छेद लिख रहे हैं। अनुच्छेद लेखन में कभी भी हेडिंग्स नहीं डालते। अंदर आप जो कुछ भी लिखोगे इन तीन पॉइंट्स के बेसिस पे ही लिखेंगे। सबसे पहले आप बताएंगे कि अमृत महोत्सव क्या होता है, उसे आप चार छः लाइन का लिखेंगे। फिर उसके बाद इस महोत्सव में होने वाले समारोह चार छः लाइन्स में लिखेंगे। फिर उसके बाद इस महोत्सव का क्या महत्व है इसे आप चार छः लाइन में लिखेंगे। तो इस तरीके से पूरे 120 वर्ड्स का आपका एक पूरा अनुच्छेद तैयार हो जाएगा। अब इस पे आपको मार्क्स किस तरीके से मिलने वाले हैं, देखिए। सबसे पहले जो आप विषय वस्तु आपने इसके अंदर जो कुछ भी लिखोगे, जितना कुछ भी इसके बारे में याद रखना, अगर आपने इससे हट के लिखा तो विषय वस्तु पे आधारित ये तीन मार्क्स आपको नहीं मिलने वाले। तो जो ये तीन संकेत बिंदु कह रहे हैं ना, आपको वही अंदर लिखना है, तभी आपको ये थ्री मार्क्स मिलेंगे। फिर आप किस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, आप सभी को पता है कि हमारी सामान्य बोलचाल की भाषा और पत्राचार माध्यम की भाषा अलग-अलग होती है। आप जितनी अच्छी भाषा इस्तेमाल करेंगे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे, तो आपको भाषा के लिए एक अंक मिलेगा। प्रस्तुति, प्रस्तुति का मतलब होता है यहाँ पर आप उसे कितना अच्छी तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं, यानी कि हर एक पॉइंट को आप अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, आपको इस चीज़ की नॉलेज है या नहीं है, साथ ही अंदर कितनी अच्छी तरीके से आप उसे लिख रहे हो, ये सभी के लिए टू अंक मिलेंगे। तो ये आपको टोटल छः अंक इन बेसिस पे दिए जाएंगे। तो समझ गए आपको। अब इसके बाद आपका दूसरा जो टॉपिक आता है वो है भाग्य और पुरुषार्थ। इसके लिए आपको संकेत बिंदु दिया गया है। पहला, आलस्य मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है, यानी कि अगर हम आलस करेंगे तो हम कभी भी कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। पहले आपको ये बताना है। दूसरा है, भाग्यवती व्यक्ति उदासीन रहता है। जो भाग्य वाला व्यक्ति होता है वो हमेशा उस चीज से अनभिज्ञ रहता है। फिर है, परिश्रमी व्यक्ति अपने भाग्य को बदल लेता है, और जो परिश्रम व्यक्ति होता है उसका भाग्य चाहे जैसा भी हो वो अपने भाग्य को बदलने की हिम्मत रखता है। तो ये आप टॉपिक इन तीन पॉइंट्स पे अंदर पूरा एक्सप्लेन करोगे। हर पॉइंट जो भी जितने भी आपको पॉइंट दिए जाते हैं उसको कम से कम चार से छह लाइनों में एक्सप्लेन करना ही करना है, तभी 120 वर्ड्स हो पाएंगे आपके। वही चीज़ सेम है, आप अंदर जो विषय वस्तु लिख रहे हो उसके लिए तीन मार्क्स, जो भाषा लिख रहे हो उसके लिए एक अंक, और जैसे आप प्रस्तुत कर रहे हो, यानी कि जो चीज़ें कहते हैं ना प्रस्तुति और मतलब स्टार्टिंग और एंड बहुत अच्छा होना चाहिए। तो जब आप स्टार्टिंग बहुत दमदार दोगे तो पढ़ने वाला मजबूर हो जाता है कि अंदर का अच्छे से पढ़े। तो इसलिए जब भी आप स्टार्टिंग करोगे किसी भी अनुच्छेद की, बहुत अच्छे से करना, तो वो प्रस्तुति में आपको फिर पूरे के पूरे दो मार्क्स अच्छे से मिल जाएंगे। फिर आते हैं हम तीसरे पर। तीसरा है पर्वतीय स्थल की यात्रा। ये एक यात्रा वृत्तांत पे है, तो आप जिस किसी भी पर्वत स्थल पे गए हो उसको आप यहाँ पर लिख सकते हो। जैसे प्राकृतिक सौंदर्य वहाँ का क्या रहता है, आप अपनी यात्रा का वर्णन करेंगे जहाँ कहीं पर आप यात्रा पर गए हो, और उस यात्रा का सांस्कृतिक महत्व, यानी कि जिस एरिया में गए हो उसका संस्कृति से क्या संबंध है ये बताएंगे। तो इसके लिए आपको विषय वस्तु जो भी आप लोग होगे तीन मार्क्स, भाषा के लिए एक और प्रस्तुति के लिए आपको दो मार्क्स मिलेंगे। तो इस तरीके से आप उसे अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। ठीक, अब आ गए हम प्रश्न संख्या पंद्रह पर। यहाँ क्या दिया गया है, किसी एक विषय पर लगभग सौ शब्दों में पत्र लिखने हैं। आपको हंड्रेड वर्ड्स का एक पत्र लिखना है। दो पत्र दिए गए हैं, कोई एक करना है, तो इसके लिए आपको मिलेंगे फाइव मार्क्स। तो अब पत्र पहले क्या है देखिए, यहाँ पर पहले कोई भी पत्र दिया हो सबसे पहले आप उसको पढ़ोगे और ये निकालोगे कि औपचारिक है कि अनौपचारिक है, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया है, आपका नाम दिशा या दक्ष है। अब आपका कोई भी नाम हो, अगर आप लड़के हो तो आपका नाम दक्ष है, अगर आप एक लड़की हो तो आपका नाम दिशा है। आप नीचे लेटर में जहाँ एंड करते समय अपना नाम लिखते हैं ना, वहां पर आप अपना नाम नाम लिख के दिशा या दक्ष ही लिखेंगे। हुँ? आपकी आयु मतदान करने योग्य हो गई है, यानी कि आप 18 साल से ऊपर हैं। आपने मतदाता पहचान पत्र बनवाने के लिए गरुड़ ऐप के द्वारा आवेदन किया है, किंतु काफी समय के बाद भी आपका मतदान पहचान पत्र आपको नहीं मिला। मतदाता पहचान पत्र के वितरण में देरी की शिकायत करते हुए अपने क्षेत्र के बीएलओ यानी कि ब्लॉक लेवल ऑफिसर को लगभग 100 शब्दों में पत्र लिखिए। तो ये आपको पत्र लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या है, आरंभ और अंत की औपचारिकताएं, यानी कि अब आप यहाँ पर पत्र लिखोगे, महोदय क्या आप यहाँ पर क्या लिखोगे, बी एल ऑफिसर, ठीक है, बी एल, फिर नीचे आप अपने ब्लॉक का नाम, सब कुछ एरिया का नाम लिखने के बाद डेट डालोगे, डेट के बाद आप विषय लिखोगे, विषय के बाद आप उसमें सम्माननीय शब्दों के साथ, क्योंकि ये एक औपचारिक पत्र है, फिर सम्माननीय शब्दों के साथ आप पूरा लिखोगे। तो जो आप आरंभ कर रहे हो और एंड में जहां पर आप अपना नाम लिखोगे, ठीक है ना, आप भवदीय करके लिखोगे, वो औपचारिकताएं आपकी एकदम सही होंगी, तो उसके लिए आपको एक मिलेगा नंबर। विषय वस्तु यानी कि जो भी मैटर पे आप पत्र लिख रहे हो, अंदर जो भी मैटर है वो एकदम अगर अच्छा लिखते हो तो उस पर आपको दो अंक मिलेंगे। भाषा हमने बताया ना, पत्राचार माध्यम वाली अगर आप भाषा इस्तेमाल करोगे तो पूरा का पूरा एक नंबर आपको मिल गया। फिर आते हैं प्रस्तुति, यानी कि जो आपका प्रारूप होता है लेटर का, हर चीज आप लेफ्ट हैंड साइड पे लिख रहे हो, एकदम एग्जैक्ट जगह पे लिख रहे हो, आप स्टार्टिंग के बाद डेट डाल रहे हो, विषय डाल रहे हो, फिर पूरा सही से लिख रहे हो, उसके बाद एंडिंग अच्छी कर रहे हो, तो जो एक प्रारूप आप कर रहे हो, जो उसका प्रस्तुतिकरण कर रहे हो, बिल्कुल सही अच्छा है, तो आपको एक नंबर मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको फाइव मार्क्स लेटर के मिल जाएंगे। दूसरा लेटर अथवा करके दोनों में से आपको एक लिखना है। दूसरा लेटर क्या है देखिए, आपका नाम दिशा या दक्ष है। मैंने बताया ना, आप अगर लड़के हो तो आपका नाम दक्ष है, लड़की है तो आपका नाम दिशा है। आप नाम अपना नहीं लिखेंगे, अगर क्वेश्चन में दे दिया गया है तो वही लिखेंगे, और अगर नहीं दिया गया तब आप अपना नाम लिखेंगे। हुँ? आप अपने आसपास अनेक अशिक्षित प्रौढ़ों को देखते हैं। अशिक्षित यानी कि जो नहीं पढ़े हैं, प्रौढ़ मतलब जो थोड़े बड़े हो गए हैं, मतलब चालीस साल के आसपास जिनको देखते हैं, उन्हें साक्षर बनाने हेतु तो कुछ प्रयास करते हैं, यानी कि उनको आप पढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कुछ प्रयास करना चाहते हैं। इस विषय में जानकारी देते हुए लगभग सौ शब्द में अपने मित्र मानव को पत्र लिखिए। तो अब यहाँ पर उनको क्या बताया गया कि आप जो है उन प्रौढ़ों को पढ़ाने के लिए प्रयास कर रहे हैं और ये सारे प्रयास कर रहे हैं, इसके लिए आपका जो एक मित्र है मानव, उसको आप पत्र लिख रहे हो। तो यहाँ पर आप मित्र को पत्र लिख रहे हो तो ये क्या हो गया, एक अनौपचारिक पत्र हो गया। तो आपके फ्रेंड का नाम भी उन्होंने डिसाइड कर दिया और आपका नाम भी डिसाइड कर दिया, ठीक है। दोनों ही कंडीशन को फॉलो करते हुए लिखिएगा। तो इसके लिए आप औपचारिकताएं जो देंगे उसके लिए एक अंक, विषय वस्तु के लिए दो अंक, भाषा के लिए एक अंक और प्रस्तुति के लिए आपका एक अंक। तो जब हम अनौपचारिक पत्र लिखते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, अपना एड्रेस लिखते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, अपना एड्रेस लिखेंगे, ठीक। अनौपचारिक पत्र में क्या करेंगे, अपना एड्रेस लिखेंगे। फिर उसके बाद हम मित्र को लिख रहे हैं तो मित्र को प्रेम भरे शब्दों के साथ हम पूरा सारी इंफॉर्मेशन देंगे। उसके बाद जितने भी उनके घर में बड़े लोग हैं उनको चरण स्पर्श, छोटों को प्यार देते हुए मित्र को। तो सबसे पहले जब हम विषय वस्तु स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले अपना हालचाल देंगे और मित्र का हालचाल उम्मीद करेंगे कि सही होगा, उसके घर में सब कुछ सही होगा, ये उम्मीद करते हुए फिर हमने जिस टॉपिक पे पत्र लिख रहे हैं वो लिखना शुरू करेंगे। तो ये प्रारूप को ध्यान में रखते हुए औपचारिक अनौपचारिक पत्रों का प्रारूप अलग-अलग रहता है और इसमें दिनांक जो है हम एंड में दे देंगे। हम्म? अब हम आ गए प्रश्न संख्या 16 पर। यहाँ क्या दिया गया है, आपका नाम सुनीता या सुरेश है, आप राजेंद्र नगर के निवासी हैं। दैनिक समाचार पत्र से पता चला है कि स्थानीय राजकीय माध्यम विद्यालय में पुस्तकालय अध्यक्ष का पत्र रिक्त है। आप उक्त पद की योग्यता यानी कि बीलिप पुस्तकालय विज्ञान में स्नातक को धारण करते हैं। उक्त रिक्त पद हेतु राजकीय माध्यम विद्यालय ए के विद्यालय प्रमुख को भेजने हेतु 80 शब्दों में अपना एक संक्षिप्त स्ववृत्त तैयार करना है। यहाँ पर हमारे पास प्रश्न संख्या 16 में एक स्ववृत्त और एक ईमेल आया है, दोनों में से हमें एक चीज करनी है। तो सबसे पहले क्या आया हमारे पास, स्ववृत्त आया। अब आपको ये ध्यान रखना है कि आपका नाम सुनीता है या सुरेश है। आपको पत्र किसे लिखना है, स्थानीय राजकीय ए माध्यम किसको, किसके लिए तैयार करना है, राजकीय माध्यमिक विद्यालय के लाइब्रेरियन के लिए। हम्म, आपके पास क्या क्या है डिग्री, वो है बीलिप की, यानी कि पुस्तकालय। तो यहाँ पर अब आप अपना पहले सारा इनिशियल दोगे, आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी माता का नाम, आपकी जन्मतिथि, आपका स्थानीय पता, आपका जो है स्थायी पता, वर्तमान पता, फिर स्थायी पता, फिर आपका दूरभाष नंबर, मोबाइल नंबर और फिर उसके बाद आपका ईमेल आईडी। ये आपका पूरा पहले जो है एक फॉर्मेट रहेगा जहां पर आप अपनी इनिशियल इन्फॉर्मेशन देंगे। फिर उसके बाद आपकी शैक्षणिक योग्यता आती है। शैक्षणिक योग्यता आपकी क्लास टेंथ से शुरू होगी। तो टेंथ आपने टेंथ किया, किस साल में किया, किस बोर्ड से किया, किस विद्यालय से किया, किन सब्जेक्ट्स में किया, आपको कितने परसेंट मार्क्स प्राप्त हुए। फिर इसी टेंथ के बाद ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के बाद आप अपना ग्रेजुएशन या post graduation, graduation, post graduation और फिर बीलिप की जो आपने डिग्री प्राप्त करी है इसे भी आप मेंशन करोगे, क्योंकि यहाँ पे आपको इस चीज़ के लिए बोला गया है तो ये डिग्री देना आपके लिए ज़रूरी है। तो बीलिप की डिग्री आप यहाँ पर देंगे और इसी ये आप जब दे दोगे ना, फिर आपकी शैक्षणिक योग्यता खत्म हो जाएगी। फिर शैक्षणिक योग्यता के बाद आपकी जो अतिरिक्त गतिविधियां हैं उनके बारे में देंगे, आपने क्या क्या उपलब्धियां प्राप्त करी हैं, कहीं कोई पुरस्कार प्राप्त किया है, कुछ किया है, उसे आप मेंशन करोगे। फिर इसके बाद आपने अगर पहले काम कहीं किया है तो उसके रेफरेंस भी आप यहाँ पर दोगे, जो आप लोगों को जानते हैं उनका भी आप यहाँ पर नाम दे सकते हैं। तो इस तरीके से आपका पूरा संक्षिप्त स्ववृत्त तैयार हो जाएगा। इसमें आरंभ और अंत की जो औपचारिकता नहीं है एक अंक मिलेगा। विषय वस्तु जो अंदर आप सारी लिखोगे उसके लिए दो अंक मिलेगा। भाषा एक अंक की और प्रस्तुति एक अंक का। जो फॉर्मेट हमने आपको स्ववृत्त का सिखाया है उसी फॉर्मेट को आपको फॉलो करना है। अब अथवा करके हमारे पास ईमेल आया है। क्या है ईमेल? आपका नाम सुनीता या सुरेश है, नाम बाउंड है, ध्यान रखिएगा। आप राजेंद्र नगर के निवासी हैं, आपकी आप कहाँ रहते हो ये भी आपको बता दिया गया है। पिछले कुछ दिनों से आपके क्षेत्र में विद्युत आपूर्ति अव्यवस्थित है। अपने क्षेत्र के अनियमित विद्युत आपूर्ति की ओर ध्यान आकर्षित करते हुए राज्य विद्युत आपूर्ति निगम के महानिदेशक के नाम लगभग 80 शब्दों का एक शिकायती ईमेल लिखिए। तो जब हम ईमेल लिखते हैं तो हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, ध्यान दीजिए, हम क्या लिखते हैं, हम फ्रॉम लिखेंगे, फिर टू लिखेंगे, प्रेषित और प्रेषिती। ये देने के बाद जहां पर हम फ्रॉम लिख रहे हैं वहां हम जिसको पत्र भेज रहे हैं वहां पर पहले सॉरी टू लिखेंगे, टू पे हम पहले अपना अपना ईमेल एड्रेस, फिर फ्रॉम यानी कि जिसको हम भेज रहे हैं ये लिखेंगे। तो हमेशा याद रखिएगा अपने नाम से मिलता जुलता ईमेल आप वहां पर बनाओगे और जिसको आप भेज रहे हो यहाँ पर, हम यहाँ किसको भेज रहे हैं, बिजली बोर्ड को भेज रहे हैं, तो उसी से संबंधित आप उसका ईमेल बनाओगे। ये करने के बाद उसके बाद आपका आ जाएगा विषय, ठीक है, विषय आप लिख दोगे। किस पे लिख रहे हो विषय, आपका अनियमित विद्युत आपूर्ति को लेकर आपने दे दिया। फिर उसके बाद आप सम्माननीय शब्दों के साथ पूरा पत्र शुरू कर दोगे। जैसे औपचारिक पत्र में अंदर विषय वस्तु लिखते हैं कि हमारे क्षेत्र में राजेंद्र नगर निवासी हूँ, यहाँ पर आपूर्ति ठीक से नहीं हो रही है, जिससे हमें दिक्कत हो रही है, एग्जाम्स चल रहे हैं, तो तरह तरह की गर्मी हो रही है, बहुत जो भी आप रीज़न दे सकते हो सब देकर आप पत्र लिखोगे। उसके बाद आप एंड कर दोगे आप अपने नाम के साथ में। डेट इसमें कंपलसरी नहीं होती क्योंकि मेल हमेशा डेट वाइज और टाइम वाइज ही जाता है, इसलिए उसको लेकर आप परेशान नहीं हो। तो इस तरीके से आपका ईमेल तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर ईमेल के लिए आपको एक अंक मिल रहा, मतलब सॉरी आरंभ और अंत की औपचारिकताओं के लिए एक अंक मिलेगा। जो अंदर जा जितना मैटर लिखोगे उसके लिए टू अंक मिलेगा, भाषा के लिए एक अंक मिलेगा और प्रस्तुति यानी कि आप उसको सही फॉर्मेट में प्रस्तुत कर रहे हो जो उसका फॉर्मेट है तो उसके लिए आपको एक अंक, क्योंकि फॉर्मेट अगर आपने हिलाया तो आपके मार्क्स जा सकते हैं। ये अब आ गए हम प्रश्न संख्या सत्रह पे, प्रश्न पत्र का आखिरी प्रश्न है। यहाँ पर क्या दिया है, आप अपना पुराना स्मार्टफोन बेचना चाहते हैं, उससे संबंधित एक आकर्षक विज्ञापन लगभग चालीस शब्दों में तैयार करिए। अब यहाँ पर क्या है, प्रश्न संख्या सत्रह में हमारे पास एक विज्ञापन है और एक संदेश है, इन दोनों में से हमें कोई एक चीज करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी चीज आप करोगे उसके लिए आपको मार्क्स मिलेंगे चार, चार नंबर का ये रहेगा। अब यहाँ पर आपको अपना स्मार्टफोन बेचना चाहते हैं, उससे संबंधित अब विज्ञापन बनाने का पहला नियम क्या है, आप हमेशा एक रेक्टेंगल बॉक्स बनाइए, ओवल बनाइए, स्क्वायर बनाइए, सर्कल बनाइए, कुछ भी बनाइए, मगर एक शेप के अंदर ही आपको हमेशा स्मार्टफोन रखना है। अब अपनी स्मार्टफोन की एक फोटो यहाँ पर बना दीजिए। फिर अब जो है ना, अब उसको बेचना है तो जाहिर सी बात है कोई ऑफर लगाओगे आप, तो वो ऑफर्स यहाँ पर लगा दोगे। उस आपके स्मार्टफोन, स्मार्टफोन के अंदर आपको क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं वो यहाँ पर लिख दोगे। फिर यहाँ ब्लॉक में आप जो है ऐसे करके डाल दोगे आप कितने में बेच रहे हो, ये चीज़ दोगे। और फिर सम, नीचे एक ऐसे करके ब्लॉक बनाओगे जहाँ पर आपसे संपर्क करने के लिए या तो मोबाइल नंबर या एड्रेस आप जो कुछ भी देना चाहते हो वो यहाँ पर दे दोगे। ये कुछ नियम है जिन्हें हमें फॉलो करना है विज्ञापन बनाते समय। अब इसमें आपको मार्क्स कैसे मिलेंगे, आप जो विषय वस्तु अंदर जो कुछ भी लिख रहे हो उसके लिए एक अंक मिलेगा। आप जो भी फॉर्मेट इसके अंदर बना रहे हो जो भी तरीके से उसके लिए एक अंक मिल रहा है, और भाषा के लिए आपको एक अंक मिल रहा है। सॉरी, विषय वस्तु के लिए यहाँ आपको टू, दो मार्क्स मिलेंगे, तभी तो चार होंगे ना। तो विषय वस्तु के लिए आपको दो अंक मिल रहे हैं, प्रस्तुति के लिए एक अंक मिल रहा है, भाषा जो अंदर इस्तेमाल कर रहे हो उसके लिए एक अंक मिल रहा है। ठीक, चलिए तो ये हो गया। अब नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन दिया गया है वो क्या दिया है यहाँ पर, दूसरा है आपके पास संदेश लेखन। ये भी आपको 40 शब्दों में ही करना है। आप वीणा या विकास है, आपका नाम वीणा है या विकास है, आपकी छोटी बहन ने विद्यालय की वार्षिक परीक्षा में पूरे विद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, उसे बधाई देते हुए 40 शब्दों में एक संदेश लिखना है। संदेश लिखने का भी फॉर्मेट क्या है, आपको सबसे पहले यहाँ पर जो है वो क्या करना है, ये ब्लॉक बनाना है। संदेश क्या है, शुभकामना संदेश है या बधाई संदेश है, आप यहाँ पर मेंशन कर दोगे। अब चूंकि ये एक बधाई संदेश है तो हम इसको क्या करेंगे, हम्म, ये एक बधाई संदेश है, ठीक है, बधाई संदेश हमने यहाँ पर लिखा, बधाई संदेश ऊपर आप यहाँ पर लिख देंगे। फिर उसके बाद आप कब लिख रहे हो, आप यहाँ पर डेट मेंशन कर दोगे, किस आप किसको लिख रहे हो, संबोधित करते हुए पूरा संदेश यहाँ दे दोगे। फिर अपना पद नाम, जैसे आप कौन हो, आप बड़ी बहन हो, तुम्हारी बड़ी बहन, और नीचे अपना नाम देकर इसको खत्म कर दोगे। तो ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका जो एक संदेश। इसके विषय वस्तु के लिए आपको दो अंक मिल रहे हैं, प्रस्तुति के लिए एक अंक मिल रहा है, भाषा के लिए एक अंक मिल रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका पूरा सीबीएसई का पेपर आएगा। ये आपको सीबीएसई ने यहाँ पर बता दिया है। इसी तरीके से आपको तैयारी करनी है। ये ये टॉपिक्स दिए गए हैं, सभी कुछ को बहुत सावधानी के साथ तैयार करिएगा। ठीक है, अभी माना कि एग्ज़ाम के लिए बहुत दिन है, लेकिन तैयारी जब तक अभी से आप शुरू नहीं करेंगे, एग्ज़ाम्स फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएंगे। तो बस कमर कस लीजिए, टेंथ आपका तैयार होना शुरू हो जाना चाहिए। ठीक है, ओके, अब हम आगे जल्दी आपके एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चंस लेकर मिलेंगे और सारा सिलेबस तो हमारा कंप्लीट है, आप उनको देखकर बिल्कुल अपनी तैयारी कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.